Hello friends, Indian economy and Indian financial system के इस लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। और इस सीरीज में आप जैसा कि जानते हैं, हम complete Indian economy and, uh, Indian financial system for the JAIIB exam, वो पूरा का पूरा जो सिलेबस है हमारा फॉर द एग्जाम वो डिस्कस कर रहे हैं, राइट। तो इस सेशन में हम मॉड्यूल ए के लास्ट तीन चैप्टर्स जो हमारे बचे हुए हैं 9, 10 एंड 11। तो आगे बढ़ने से पहले लेट मी टेल यू कि जो, अ, इन सेशंस को देख रहे हैं they have benefited a lot, काफ़ी अच्छा, अ, जो है रिस्पॉन्स है। एंड, अ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अ, भावेंद्र जी, इन्होंने क्वेश्चंस का भी जवाब दिया है। नागार्जुन, अ, गिल और यूज़र हैं यहाँ पर, निक है, राइट। तो इन्होंने सभी ने इन सेशंस को देखा है। तो, अ, आपको भी अगर आप एक बार सोचो कि अगर आप बुक पढ़ रहे हो और उसमें से पढ़ पढ़ के समझने की कोशिश कर रहे हो फॉर द एग्ज़ाम, उसमें आपको कितना टाइम लगने वाला है, इंस्टेड कि कोई आपको वही सेम चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से through interactive PPTs and questions आपको समझा दे। साथ के साथ आप जो क्वेश्चंस प्रीवियसली आ चुके हैं, जो कि मई 2023 में इसका एग्ज़ाम हो चुका है, पहली बार हुआ था, तो उसमें जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं प्रीवियस एग्ज़ाम में, वो सभी आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। इस पी, अ, पीपीटी के पीडीएफ में आपको इसके आंसर्स मिल जाएंगे। At the end of the session आपको क्वेश्चंस डिस्प्ले किए जाएंगे, आप पॉज करके उन क्वेश्चंस को आंसर करके कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स दे सकते हो, right. So in this session जो टॉपिक्स हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है चैप्टर 9, 10 एंड 11 के। फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहला इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस। तो इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस की ज़रूरत क्या है, ये हम पहले भी थोड़ा देख चुके हैं, जहां पर फॉरेन ट्रेड पॉलिसी डिस्कस कर रहे थे। हमने देखा था कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है, as well as foreign trade बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी दो कंट्रीज़ के बीच में, राइट। आज के डेट में इतना ग्लोबलाइज हो चुका है, हम इतना कनेक्ट हो चुके हैं हर एक कंट्री के साथ, तो foreign trade is essential, right. इसी पूरे फिनोमिनन को हम ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। ये तो हो गया एट द वर्ल्ड लेवल। तो रीजनल लेवल पर कोऑपरेशन की भी ज़रूरत है। तो सर रीजनल का मतलब क्या होता है? वैसे वर्ल्ड लेवल पर आप कह रहे हो, फिर रीजनल कह रहे हो। वर्ल्ड लेवल यानी कि सारे कंट्रीज एक दूसरे के साथ एंगेज कर रहे हो, दैट इज कॉल्ड, इसका एक एग्जांपल यूनाइटेड नेशंस है, जहां पर पूरे दुनिया के, ऑलमोस्ट पूरे दुनिया के सारे जो कंट्रीज है वो सभी उसके मेंबर्स है। बट रीजनल कोऑपरेशन यानी कि लेट्स से साउथ एशिया है, साउथ एशिया में जो जो कंट्रीज हैं वो सब कोऑपरेट करके अपने रीजनल जो इश्यूज है उनको सॉल्व करेंगे। साउथ एशिया के कुछ और इश्यूज है, नॉर्थ अमेरिका के अलग इश्यूज है। नॉर्थ अमेरिका अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्परस रीजन है, यहाँ प्रॉस्परस इसीलिए क्योंकि डेवलप्ड नेशंस यहाँ पर होते हैं। पर साउथ एशिया में क्या है, डेवलपिंग नेशंस हैं, इंडिया, श्रीलंका, म्यांमार, इस तरह के। तो इस वजह से दोनों के जो रीजनल इश्यूज हैं, एस्पेक्ट्स हैं, वो अलग हैं। इसी वजह से रीजनली कोऑपरेट करने के लिए रीजनल कोऑपरेशन से रिलेटेड कुछ जो ग्रुपिंग्स हैं उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे इन this chapter. तो सबसे पहले फॉरेन इन्वेस्टमेंट और फॉरेन ट्रेड से रिलेटेड फॉरेन जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, दो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन जिन्हें ब्रेटन वुड्स ऑर्गेनाइजेशंस भी कहा जाता है, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। International Monetary Fund and World Bank. Foreign trade से रिलेटेड वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जो यहाँ पे नाम में ही ट्रेड लिखा हुआ है तो काफ़ी आसान है ये चीज़ समझना कि फॉरेन जो ट्रेड है उससे रिलेटेड सारे के सारी चीज़ें इस ऑर्गेनाइजेशन के देखरेख में होती हैं। अब रीजनल कोऑपरेशन यूरोपियन यूनियन हो गया, सार्क हो गया, आसियान हो गया, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Okay, so the first thing is International Monetary Fund and World Bank, इनके बारे में सबसे पहले हमें डिस्कस करना होगा। आगे बढ़ने से पहले we should also know कि रिक्वायरमेंट क्या है इस तरह के इंटरनेशनल कोऑपरेशन की। तो 1991-92 का जो इंडिया का, इंडिया में जो क्राइसिस आया था उसके बारे में अगर आप रिकॉल करो तो उस समय किसने हमें हेल्प किया था? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड एक्चुअली है क्या, आईएमएफ है क्या, एक ऑर्गेनाइजेशन, ये क्या है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जिस तरीके से इंडिया में बैलेंस ऑफ पेमेंट इश्यू, यानी कि हमारे पास फॉरेन करेंसी बची नहीं थी और ये फॉरेन करेंसी आईएमएफ ने हमें दी थी विथ सम कंडीशंस, तो वो क्या कंडीशंस हैं वो हम देख चुके हैं। बट ये जो हेल्प किया गया है इसीलिए किया गया क्योंकि we are members of IMF, okay, और एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इस तरीके से एस्टैब्लिश्ड है। तो that is the need for cooperation, इस तरह के जो ऑर्गेनाइजेशंस उनको एस्टैब्लिश करने का रिक्वायरमेंट ये है। अब हम इन ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में देख लेते हैं। तो economic development, trade, regional cooperation, ये तीन पहलू हैं जिन पर हम डिस्कस करेंगे फटाफट से। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पूरे जो ग्लोब का है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं, सारे कंट्रीज की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, एज वेल एज आगे हम डब्ल्यूटीओ की जब डिस्कशन करेंगे तो that will be part of trade. तो सबसे पहली बात है कि इकोनॉमिक इश्यूज को हैंडल करने के लिए दो इम्पॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को एस्टैब्लिश किया गया है। इनका क्या जो फंक्शन है अगर वो हम समझेंगे तो हमें इनकी जो रिक्वायरमेंट है, नीड है, वो भी आगे धीरे-धीरे समझ में आने लगेगी। तो ये दो ऑर्गेनाइजेशंस की शुरुआत कैसे हुई थी वो देखते हैं। सबसे पहले ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस इन्हें कहा जाता है। क्यों ब्रेटन वुड्स कहा जाता है ये आप देख रहे हो, काफ़ी अच्छा सा सुंदर सा एक पहाड़ के सामने ये एक बिल्डिंग है। तो this building is a hotel, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स आए थे।
ये सारे आए थे to attend United Nations Monetary and Financial Conference. 45 countries actually थे यहाँ पर जो आए थे और इन दो इंस्टीट्यूशंस की एस्टेब्लिशमेंट उन्होंने की। माउंट वॉशिंगटन होटल इसका नाम है, ब्रेटन वुड्स नाम की जगह न्यू हैम्पशायर यूएसए में है, ठीक है। वहाँ यूएसए में ये सारे के सारे जो कंट्रीज हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स गए थे और क्योंकि ये ब्रेटन वुड्स नाम की जगह में हुआ था तो यहाँ पर जो ये दो जो ऑर्गेनाइजेशंस एस्टैब्लिश हुए हैं उनका नाम ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस ये नाम रखा गया है। कौन से दो ऑर्गेनाइजेशन है? पहला International Bank for Reconstruction and Development. तो ये समय था 1944-45 का टाइम था। उस समय क्या हो रहा था, वर्ल्ड वॉर टू एंड हो रहा था और वर्ल्ड वॉर टू एंड होते होते एक चीज़ तो काफ़ी क्लियर थी कि यूरोप की हालत ख़राब हो गई थी, क्योंकि यूरोप में मेनली ये वर्ल्ड वॉर हुआ था तो उसकी पूरी की पूरी हालत ख़राब थी। तो इस वजह से there was need for reconstruction, उस पूरे यूरोप को रिकंस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत है और साथ के साथ डेवलपमेंट की भी ज़रूरत है। यानी कि ऐसे भी कंट्रीज, यूरोप तो चलो ठीक है, इंडिया जैसे कंट्रीज थे जो गुलाम थे काफ़ी सारे और इसी तरह के और भी कंट्रीज थे जो गुलाम थे, तो ऐसे कंट्रीज के डेवलपमेंट की भी ज़रूरत है। तो सभी को साथ में लेते हुए उनको हेल्प करने के लिए एक इंटरनेशनल बैंक को एस्टैब्लिश किया गया और इसका नाम क्या रखा गया, IBRD, which is International Bank for Reconstruction and Development. इसी तरीके से इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, तो ये इसके नाम में ही है मॉनेटरी फंड, तो मनी से रिलेटेड ये एक फंड बनाया जा रहा है। मनी वहाँ पर है, कौन सी मनी है, अलग-अलग कंट्रीज की करेंसी वहाँ पर आपको अवेलेबल मिलेगी। मेन आइडिया वो था, जब ये अवेलेबल होगा तो उन्हें हेल्प किया जा सकता है अगर उन्हें फॉरेन करेंसी की ज़रूरत है। मेन सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया, सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट जो इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस के वो हमने डिस्कस कर ली। मेन एम क्या है, ग्लोबल इंटीग्रेशन। अब दो ऑर्गेनाइजेशंस को और भी डीपली डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है आईएमएफ। तो आईएमएफ में 190 मेंबर कंट्रीज एक्चुअली हैं, 190 यानी कि ऑलमोस्ट पूरी दुनिया आईएमएफ का जो मेंबर कंट्री है। अब आईएमएफ के ऑब्जेक्टिव्स क्या है, मेन फंक्शंस क्या है? सबसे पहली बात तो इंटरनेशनल मॉनेटरी कोऑपरेशन। अब इसका मतलब क्या है, पूरे दुनिया में बहुत सारे कंट्रीज हैं और इन बहुत सारे कंट्रीज के जो करेंसीज हैं इनकी वैल्यू एक दूसरे के कंपैरिजन में काफ़ी चेंज होती रहती है। और इसके साथ साथ जो करेंसीज की रिक्वायरमेंट होती है, फॉर एग्जांपल डॉलर्स की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है दुनिया के सारे जो कंट्रीज है उनको, तो ये जो डॉलर की रिक्वायरमेंट है वो किस तरीके से फुलफिल होगी अगर किसी कंट्री को चाहिए या फिर किसी कंट्री के पास एक्सेस है, तो ये सारे जो है मॉनेटरी कोऑपरेशन का पार्ट बनते हैं। इसके साथ the stability in foreign exchange rates, अब जब इन चीज़ों को संभाला जाएगा तब फॉरेन एक्सचेंज रेट्स को स्टेबल रखा जा सकता है। अब फॉरेन एक्सचेंज रेट का मतलब क्या है सर? एक डॉलर के सामने अगर हम देखें, हम जानते हैं कि एट्टी रुपीज़ के आसपास जो एक्सचेंज रेट होता है। एक डॉलर का अगर आपको खरीदना है तो एट्टी रुपीज़ आपके पास होने चाहिए। तो इसको हम फॉरेन एक्सचेंज रेट कहते हैं। पहले के ज़माने में ये जो एक्सचेंज रेट था वो कंट्रोल्ड था, यानी कि जो यूएस गवर्नमेंट है वो बताएगी कि ये एक्सचेंज रेट क्या होगा, या फिर इंडिया जो है उसके कंसल्टेशन में ये एक्सचेंज रेट डिसाइड किया गया था, डिसाइड किया जाएगा इंडियन गवर्नमेंट के कंसल्टेशन के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। और उसके बाद जैसे जैसे लिबरलाइज हुआ और ग्लोबलाइज हुए कंट्रीज, तो इंडिया में खैर 1991 के बाद कम्प्लीटली ये जो है फ्री फ्लोट कर दिया गया, यानी कि अब गवर्नमेंट नहीं बताएगी कि क्या एक्सचेंज रेट होगा। पहले गवर्नमेंट बताती कि अरे एक डॉलर के सामने कितना होगा, फोर्टी रुपीज़ होगा, ये है एक्सचेंज रेट, तो यही रहेगा, ठीक है। तो इसे फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम कहा जाता था। तो ये सारी चीज़ें अब जब ये फ्री मार्केट जो प्राइसेस है उनके बेसिस पर डिसाइड किया जा रहा है, तो इस वजह से उसे स्टेबलाइज्ड रखने की ज़रूरत है। एक्सचेंज कंट्रोल को एलिमिनेट करना है, यानी कि ये जो कंट्रोल किया जाता है वो एलिमिनेट करना था, सभी कंट्रीज जो फ्री मार्केट एक्सचेंज रेट है उसे अपना ले। इसके साथ साथ इंटरनेशनल ट्रेड को प्रमोट करना, कैपिटल इन्वेस्टमेंट एक कंट्री से दूसरे कंट्री के बीच में, और जो इनइक्वालिटी से उन्हें कम करना भी आईएमएफ का मेन गोल है। तो कई बार हम समझते हैं कि सिर्फ मॉनेटरी जो ट्रांजैक्शन है वही है, आईएमएफ जो डेवलपिंग कंट्रीज है उनको भी हेल्प करता है, लो इनकम कंट्रीज को भी हेल्प करता है, कंसेशनल लोन्स भी देता है उन्हें, ठीक है। लोन्स अलग-अलग तरीके के आईएमएफ देता है और उसमें से एक टाइप का लोन कंसेशनल लोन है, यानी कि जो लोन आपको 10% इंटरेस्ट पे मिल रहा है, आईएमएफ आपको 8% पे 7% पे देगा, तो that is concessional loan. एक एग्जाम्पल है, इसमें बहुत सारे चीज़ें हैं लेकिन ये एक एग्जाम्पल है। तो that is the thing. ये सारे जो है आईएमएफ के ऑब्जेक्टिव्स। अब वर्ल्ड बैंक की अगर हम बात करें, 189 मेंबर्स है यहाँ पर। इसका सबसे पहले आप बताओ मुझे, अगर आपको याद है, अब मैं सर आपने आईबीआरडी कहा था, अब आप वर्ल्ड बैंक कह रहे हो, तो आईबीआरडी एक्चुअली वर्ल्ड बैंक के अंडर चला गया और फिर जो इसके साथ में बहुत सारे और भी ऑर्गेनाइजेशंस को एस्टैब्लिश किया गया, फॉर एग्जांपल आईडीए, आईएफसी नाम के जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। कुल मिलाकर पांच ऑर्गेनाइजेशंस को एस्टैब्लिश किया गया। इन पांच ऑर्गेनाइजेशंस को एक साथ जो है वर्ल्ड बैंक कहा जाने लगा, ठीक है। IBRD along with this and various two more organisations, ठीक है। तो इस वजह से अब हम वर्ल्ड बैंक कंप्लीटली डिस्कस करेंगे। आईबीआरडी तो एस्टैब्लिश किया गया था, पर अब वर्ल्ड बैंक जो है वो उसका फाइनल नतीजा है। इस वजह से ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशन कौन कौन से हैं, आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक। अब वर्ल्ड बैंक का उस समय का एम क्या था, रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट था, ठीक है। अब यूरोप का आज का हाल अगर हम देखें तो बहुत ही बेटर है, बहुत ही अच्छा है, डेवलप्ड कंट्री है।
हम ये जानते हैं। तो अब रिकंस्ट्रक्शन की तो ज़रूरत नहीं रही, तो वर्ल्ड बैंक ने नया एक गोल लिया, that is to end poverty, promote shared prosperity. ठीक है, पॉवर्टी को एंड करना इनका सबसे इंपॉर्टेंट गोल रहेगा, ये चीज़ इन्होंने सोची। Now let's try to answer this question, which among the following is or are known as Bretton Woods institutions? कौन से हैं? WTO, World Trade Organization, International Monetary Fund या फिर वर्ल्ड बैंक। हमें पता है कि WTO तो नहीं है, व्हाट, uh, कौन से दो है? IMF and World Bank. तो 2 and 3 only, I think C will be the right answer here. अब IMF के बारे में और भी इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स है वो देख लेते हैं, और साथ के साथ इंडिया का किस तरह का इंटरेक्शन है IMF के साथ वो भी देखते हैं। तो IMF क्या है, तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि IMF के पास सारे जो कंट्रीज हैं उनके करेंसीज, अ, थोड़े-थोड़े होते हैं, और let's say India ने थोड़ी सी अपनी करेंसी 100 रुपये जो है इनके पास रख दी, तो ये इंडिया का कंट्रीब्यूशन, मेंबर कंट्रीब्यूशन कहलाएगा। ठीक है, क्योंकि इनके पास सभी कंट्रीज के करेंसीज होने चाहिए। किसी कंट्री को let's say rupees चाहिए तो IMF can give, या फिर ये देकर IMF से, अ, डॉलर अगर उन्हें लेना है तो वो किया जा सकता है। तो ऐसा है, तो 100 रुपये कंट्रीब्यूट किया इंडिया ने, तो ये जो 100 रुपये कंट्रीब्यूट किए हैं इसके सामने इंडिया को कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। क्या है वो? एक तो एसडीआर कोटा जो है वो स्टैब्लिश किया जाता है। अरे सर ये क्या इतना बड़ा सा टर्म आपने बता दिया, डिस्कस करते हैं। दूसरी बात है कि वोटिंग राइट्स आपको मिलते हैं। ठीक है, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती हैं। अच्छा, इसके अलावा भी है, लोन्स मिलेंगे, बे, अ, बैलेंस ऑफ पेमेंट जो क्राइसिस हुआ था इंडिया में 1991 में, उस तरह के इश्यूज में IMF आपको हेल्प करेगा, ये सब भी है। ठीक है, तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं एसडीआर कोटा के बारे में। तो एसडीआर क्या है? स्पेशल ड्राइंग राइट्स। ठीक है, अगर आपने 100 रुपये यहाँ IMF में जमा किए हैं तो आपको थोड़ा से special drawing rights SDR allocate किए जाते हैं। ठीक है, तो पूरे दुनिया को let's say 100, uh, SDR allocate किए जा रहे हैं, तो उनमें से जो भी 100 रुपीस का एसडीआर बनता है, तो हमने एक तरीके से एसडीआर खरीदा है, ये हम कह सकते हैं, तो वो एलोकेट कर दिया जाता है। तो, तो, अ, इंडिया का ऑलमोस्ट 2.6 के आसपास, अ, जो है परसेंटेज है, अ, ऑफ the total SDR. ठीक है, 100, अ, रुपीस अगर सबको दे रहे हैं, 100 एसडीआर अगर सबको दे रहे हैं, तो इंडिया को 2.6 एसडीआर के आसपास मिला हुआ है, राइट। इसका मतलब है कि ये जो एसडीआर एलोकेट आपको किया गया है स्पेशल ड्राइंग राइट, तो आप स्पेशल ड्राइंग राइट अपना, अ, जो है फोर, अ, थोड़ा सा देकर आप, अ, मनी ले सकते हो। एसडीआर एक एक्सचेंज रेट की तरह भी एक्ट करता है, तो इंडियन रुपी के साथ let's say, ट्वेंटी रुपीज़ एक एस डी आर को बाई करने के लिए चाहिए। लेट्स से वन डॉलर एक एस डी आर को बाई करने के लिए चाहिए। लेट्स से टू यूरोस जो है वो एक एस डी आर को बाई करने के लिए चाहिए। तो इस तरीके से, तो इन सभी के बीच एक कॉमन एक्सचेंज रेट के जैसा भी, एक्सचेंज स्टैंडर्ड के जैसा भी ये एक्ट करता है। एस डी आर कोई करेंसी नहीं है, लेकिन एक एलोकेशन है, ठीक है, रिजर्व एसेट इसे कहा जाता है, ठीक है। तो ये ऐसे, तो अगर एक एस डी आर हमने, हमारे पास 2.6 है, तो इसमें से एक एस डी आर हमने जो है वापस कर दिया, दे दिया, तो हमें कितना मिलेगा, ट्वेंटी रुपीज़ हमें मिल जाएँगे, ठीक है। तो वो चीज़ है, ट्वेंटी जस्ट एक एग्जाम्पल है, बट ये एस डी आर का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। तो वो एस डी आर का कोटा जो है एलोकेट किया जाता है। तो that is the thing I am F का मेन एम। इसके अलावा I am F loans वगैरह भी देता है, तो वो चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं। आईएमएफ को चलाया कैसे जाता है वो भी देख लेते हैं। सबसे पहली बात, largest public lender of funds है पूरे दुनिया में। मेंबरशिप इसकी किसी भी कंट्री के लिए ओपन है और मनी कोटा सब्सक्रिप्शंस जो है मेंबर स्टेट्स पे करते हैं। ये चीज़ हम अभी डिस्कस कर चुके हैं। जो भी साइज ऑफ कोटा है, कितना मनी आपको देना है टू द आईएमएफ, वो आपके इकोनॉमी के साइज पर डिपेंड करेगा। इसके साथ साथ इसको रन कैसे किया जाता है, how is IMF run actually, उसके लिए दो इंपॉर्टेंट ग्रुप्स, दो इंपॉर्टेंट बॉडीज एस्टैब्लिश किए जाते हैं आईएमएफ में। सबसे पहला है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और दूसरा है द एग्जीक्यूटिव, ठीक है, एग्जीक्यूटिव बोर्ड। ये दोनों को एस्टैब्लिश किया गया है। तो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, गवर्नर कौन होता है, हेड होता है। तो इस वजह से बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, बहुत सारे गवर्नर्स का एक ग्रुप को हम बोर्ड ऑफ गवर्नर्स कह रहे हैं। तो ये क्या करेंगे, डिसीजन लेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हैं आईएमएफ से रिलेटेड वो लेंगे। अब इन डिसीजंस को इम्प्लीमेंट कौन करेगा, एग्जीक्यूटिव बोर्ड करेगा, ठीक है। और executive board is going to take care of the day to day जो एक्टिविटीज है आईएमएफ के, वो साथ के साथ implementation of the decisions of what board of governor. I hope ये क्लियर है। अब ये बोर्ड ऑफ गवर्नर में कौन होता है, सारे मेंबर कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। और यहाँ हर एक मेंबर कंट्री को एक एक गवर्नर को उस बोर्ड में ले जाना पड़ता है। यानी कि यूएस का एक गवर्नर होगा, इंडिया का होगा, यूरोपियन यूनियन का होगा, यूके का होगा। तो इस तरीके से एक एक रिप्रेजेंटेटिव को वहाँ पर जो है भेजा जाता है। इंडिया के तरफ से अगर हम देखें तो यहाँ पर जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो बोर्ड ऑफ गवर्नर बनते हैं। तो board of governor as well as one alternate governor, तो एक बोर्ड ऑफ गवर्नर होता है और एक अल्टरनेट गवर्नर ईच कंट्री में से जो है वो जाते हैं। और ये पूरे साल में एक बार मीटिंग होती है इनकी, बस। तो डे टू डे एक्टिविटीज कौन देखता है, एग्जीक्यूटिव बोर्ड ही देखता है। एग्जीक्यूटिव बोर्ड भी एस्टैब्लिश किया जाता है। 24 डायरेक्टर्स इसमें होते हैं, मेंबर अलग-अलग मेंबर कंट्रीज के डायरेक्टर्स होते हैं। तो यहाँ पर सर 190 कंट्रीज है, उनमें से खाली 24 जी हाँ, तो उन्हें अपॉइंट किया जाता है, उन्हें इलेक्ट किया जाता है बेस्ड अपॉन किस तरीके की उनकी इंटरेक्शन है विद आईएमएफ। ठीक है, इंडिया भी एग्जीक्यूटिव बोर्ड का मेंबर है, ठीक है, परमानेंट मेंबर है। आईएमएफ एंड इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर रह चुका है आईएमएफ का। तो हमने देखा था ब्रेटन वुड्स में जो ये मीटिंग हो गई थी वहाँ पर इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स भी थे। एसडीआर जो बनाया जाता है, एसडीआर जो एलोकेशन किया जाता है, ये एसडीआर एक तरीके का रिजर्व एसेट है। तो ये जो एक्सचेंज रेट है वो कुछ स्पेसिफिक करेंसीज के वैल्यू के बेसिस पर एसडीआर की जो वैल्यू है वो वेरी करती रहती है और उसकी एक्सचेंज रेट वेरी करती रहती है। तो एसडीआर की वैल्यू किस किस पे बेस्ड है? US dollar, euro, Chinese renminbi, Japanese yen and British pound sterling. One two three four five, five जो आ, हमारे करेंसीज हैं, इन करेंसीज को ध्यान में रखा जाता है और इसकी जो वैल्यू है वो डिसाइड की जाती है और उसको फिर बाकी जो करेंसीज के एक्सचेंज रेट्स है मार्केट में उसके बेसिस पर डिसाइड किया जाता है। ठीक है, फॉर एग्जांपल रुपी के साथ एसडीआर का क्या एक्सचेंज रेट है वो कैसे डिसाइड कर किया जाएगा? ये फाइव करेंसीज के साथ पहले तो जो एक्सचेंज रेट और एसडीआर की वैल्यू बैठ रही है वो देखा जाएगा। अब डॉलर के कंपैरिजन में कितना है और डॉलर के कंपैरिजन में रुपी कितना है वो देख के इन दोनों का डिसाइड किया जाएगा। ठीक है, तो उस तरीके से। और इनमें से लेटेस्ट जो ऐड किया गया वो चाइनीज रेनमिनबी को ऐड किया गया है, चाइनीज करेंसी है। इंडिया का कोटा कितना है? 2.75% जो है हमारा कोटा है। Finance minister actually ex officio governor, India के फाइनेंस मिनिस्टर और उसके बोर्ड ऑफ गवर्नर के पार्ट भी होते हैं। और आरबीआई का जो गवर्नर है वो अल्टरनेट गवर्नर बनता है ऑफ this. ठीक है, तो दो ग्रुप है यहाँ पर, एक बोर्ड ऑफ गवर्नर और अल्टरनेट गवर्नर का भी ग्रुप है। तो मोस्टली सेंट्रल बैंक के जो हेड है वो अल्टरनेट गवर्नर ग्रुप में जाते हैं, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में जो फाइनेंस हेड है वो जाता है। Okay, so that is the thing. I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। ओके, अब इसके अलावा यहाँ पर जो एस डी आर है उसके बारे में कुछ चीज़ें देख लेते हैं। पहला तो ये यूनिट ऑफ अकाउंट है, यानी कि एक्सचेंज करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। एक एस डी आर के सामने आप इतने रुपीस ले सकते हो। करेंसी या क्लेम नहीं है ये। एक्सचेंज फ्रीली यूजेबल करेंसीज जो है इसका पार्ट बनते हैं, एसडीआर को कैलकुलेट करने के पूरे के पूरे बास्केट ऑफ करेंसीज का पार्ट बनते हैं। और वो करेंसीज कौन से होने चाहिए, उनकी क्राइटेरिया क्या है, इंडियन रुपी क्यों नहीं है उसमें? Because currencies जो है टॉप फाइव एक्सपोर्टर्स जो हैं पूरे दुनिया में उन वो उनके करेंसीज लिए जाते हैं। तो इंडिया टॉप फाइव एक्सपोर्टर्स में अभी नहीं है। फ्रीली यूजेबल होने चाहिए, यानी कि रुपी लेकर आप जैसे दुबई में गए और रुपी से कुछ खरीदना चाहो तो नहीं कर पाओगे, बट डॉलर से आप कर लोगे, एक्सचेंज आराम से हो जाता है। रिव्यू यहाँ पर हर पाँच साल में इस एसडीआर के वैल्यू और जो करेंसीज का बास्केट एक्चुअली उसे रिव्यू किया जाता है और ये डेली डिटरमाइन किया जाता है कि एसडीआर का वैल्यू क्या होगा, रुपी के साथ उसका एक्सचेंज रेट क्या होगा। और लेटेस्ट जो है चाइनीज रेनमिनबी को ऐड किया गया। That is about IMF के सारे डिटेल्स। अब इसका डेवलपमेंट कैसे, इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर 1944 में ये बना as part of what, Which conference? Bretton Woods conference. ठीक है, 1945 में एक्स ऑफिशियो जो, uh, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के गवर्नर हैं वो, uh, फाइनेंस मिनिस्टर को बनाया गया। 1970s में इंडिया एक्चुअली टॉप 5 जो कोटा एलोकेशन है उसमें था, <coughs> सॉरी, और <coughs> इस वजह से इंडिया को परमानेंट सीट भी मिली इन द एग्जीक्यूटिव काउंसिल। 1991 में इंडिया को हेल्प की गई by IMF and economic slowdown जब हुआ था 2008 में, जब इंडिया, तब इंडिया को, अ, 4.5 बिलियन यूएस डॉलर्स का लोन दिया गया था बाय आईएमएफ। इसके साथ साथ India sixth largest quota holder है, 2.76%, वोटिंग शेयर इंडिया की 2.63% की है। ठीक है, मैंने आपको बताया था दो चीज़ें मिलती हैं अगर आप आईएमएफ का पार्ट बनते हो और उसे कंट्रीब्यूट करते हो, वो दो का वैल्यू यहाँ पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना होगा। Let us have a look कि, uh, which among the following is or are the functions of the International Monetary Fund. तो आईएमएफ, uh, का, uh, members are required to pursue economic policies that are consistent with IMF goals. IMF के गोल्स जो हैं उसके हिसाब से इकोनॉमिक पॉलिसीज होने चाहिए एब्सोल्युटली, और आईएमएफ एक्चुअली लीगली उन्हें चेक भी कर सकता है कि वो सब कर रहे हैं या नहीं। फॉर एग्जांपल आईएमएफ का मेंबर अगर इंडिया है तो इंडिया को आईएमएफ के जो गोल्स हैं, जो, अ, शर्तें हैं, वो सब मानने पड़ेंगे और उसके हिसाब से अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी को चलाना होगा। IMF can help member nations to comply with IMF goals but does not have the legal authority to supervise them. Actually IMF के पास लीगल अथॉरिटी होती है, लीगली वो चेक करके कंप्लायंस कंप्लाई कर रहे हैं या नहीं वो कर सकता है। During a temporary balance of payment crisis IMF loans to members countries to help them implement corrective measures, absolutely India को किया है। IMF serves as catalyst assisting members in mobilizing external funding. जी हाँ, हमने इनिशियली देखा था इन्वेस्टमेंट्स में भी आईएमएफ हेल्प करता है। तो ये सिर्फ दूसरा वाला गलत है, तो 1, 3 and 4 only, D should be the right answer. तो हमने आईएमएफ तो देख लिया, अब वर्ल्ड बैंक के बारे में डिस्कशन करते हैं। वर्ल्ड बैंक को 1945 में जब, अ, वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ था तो यूरोप के हमने देखा था कि रिकंस्ट्रक्शन के लिए डेवलप किया गया था। सबसे पहले 1956 में तो आईबीआरडी उस समय बनाया गया था, ये पहला ऑर्गेनाइजेशन है। दूसरा जो है आईएफसी, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन को एस्टेब्लिश किया गया था। तो ये 1956 में एक्चुअली एक कमर्शियल, एक तरीके से कमर्शियल बेनिफिट्स के लिए एस्टेब्लिश किया गया है। लोन्स जो दिए जा रहे हैं वो प्राइवेट सेक्टर, अ, के इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा था। तो प्राइवेट सेक्टर को जब कंपनीज को लोन देना है तो किस तरह का लोन होगा, हाईएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट, सारी चीज़ें लगेंगी उस पर, जो भी मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सब लगेगा। कंसेशन यहाँ पर कम ही मिलता है। ठीक है, इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर है और in one of the largest, one of the largest, single largest, सबसे highest amount of loans Indians लेते हैं वहाँ से, इंडियन कंपनीज लेते हैं। नेक्स्ट है आईडीए, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, तो आईडीए जो एस्टैब्लिश किया गया है इसके नाम में आप देख सकते हो D development. Development is for whom, developed countries के लिए है या डेवलपिंग कंट्रीज के लिए है? ये मेनली डेवलपिंग कंट्रीज के लिए एस्टैब्लिश किया गया है। इस वजह से पूरेस्ट नेशंस को ये हेल्प करता है, लॉन्ग टर्म लोन्स देता है, इंटरेस्ट फ्री लोन्स, वो भी 25 टू 40 इयर्स के। ग्रांट्स इसके मिलते हैं अलग अलग जो इसके इनिशिएटिव्स हैं उसके थ्रू। इसके साथ साथ फाइनेंस जो आ, करता है आईडीए है वो मेंबर नेशंस उसे डोनेशंस देते हैं, मार्केट से पैसे नहीं उठाता। तो आईएफसी मार्केट से पैसे उठाता है और फिर वो आगे लोन में देता है, बट आईडीए को मेंबर्स डोनेट करते हैं और उन्हीं पैसों को आईडीए एक्चुअली हेल्प करते करने के लिए यूज़ करता है। नेक्स्ट 1966 में एस्टैब्लिश किया गया है international centre for settlement of investment disputes. तो इन्वेस्टमेंट जो है वो ये क्या है, मेनली इंटरनेशनल जो इन्वेस्टमेंट्स की यहाँ पे बात की जा रही है एक कंट्री दूसरे कंट्री में, तो वहाँ पर uh, जो नॉन कमर्शियल रिस्क है उनको कवर करने से रिलेटेड और डिस्प्यूट्स को एक्चुअली रिजॉल्व करने से रिलेटेड, सेटलमेंट जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स हैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड उनके लिए एस्टैब्लिश किया गया। 1970 में रिकंस्ट्रक्शन का हमारा जो गोल था वो वर्ल्ड बैंक ने हटा दिया और एंडिंग पॉवर्टी अपना गोल बना लिया, क्योंकि 1970 तक यूरोप तो पूरा का पूरा रिकंस्ट्रक्ट हो ही चुका था। 1988 में और ये एक और जो ऑर्गेनाइजेशन है उसे एस्टैब्लिश किया गया। 2 3 ये हो गया 4 और ये फिफ्थ, ठीक है, ये 5 ऑर्गेनाइजेशंस का ग्रुप है एक्चुअली वर्ल्ड बैंक, इस वजह से इसे वर्ल्ड बैंक ग्रुप भी कहा जाता है, ठीक है। Fifth organisation is multilateral investment agency, M I G A MIGA, ठीक है। यहाँ पर non commercial and political risk, तो मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी, इन्वेस्टमेंट का जब कोई कर रहा है कोई कंट्री किसी और कंट्री पे, जैसे पुअर कंट्रीज हैं वहाँ पर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहेगा नहीं करेगा, क्योंकि ये लोग लौटाएंगे नहीं ऐसा सोचा जाएगा। तो मिगा यहाँ पर गारंटी देगा कि अगर ये नहीं लौटाते हैं, डिफॉल्ट करते हैं, तो मिगा will pay you. तो ये गारंटी देने से रिलेटेड है। एडवाइजिंग गवर्नमेंट्स किस तरीके से आपको इन्वेस्टमेंट्स लाने हैं उससे रिलेटेड एडवाइस भी मिगा देता है। Presently financial contributions voting rights के बेसिस पर जो है, सॉरी फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन के बेसिस पर वोटिंग राइट्स मिलते हैं इन मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस में, और ये फंड्स जो है इंटरनेशनल क्रेडिट मार्केट से मोस्ट ऑफ दीज ऑर्गेनाइजेशंस उठाते हैं, एक्सेप्ट आईडीए जो कि मेंबर्स कंट्रीब्यूट करते हैं। तो इंडिया एक्चुअली ऑलमोस्ट इन सभी का जो है मेंबर है, एक्सेप्ट this ICSID, इसका मेंबर नहीं है। और इंडिया इन तीनों का फाउंडिंग मेंबर भी है, इसका फाउंडिंग मेंबर नहीं है, यानी कि जब इसे एस्टैब्लिश किया जा रहा था India was not part of that, ठीक है।
These are things. India को किस तरीके से 1948 में इंडिया को एग्रीकल्चरल मशीनरी प्रोजेक्ट में 1957 में रेसिडेंट मिशन यानी कि इंडिया में एक ऑफिस, अ, वर्ल्ड बैंक ने एस्टेब्लिश किया, 1980 में ग्राम सड़क योजना वगैरह में बहुत ज़्यादा हेल्प की है इंडिया को। इन दोनों के बीच के डिफरेंसेस अगर हम देखें तो आईएमएफ सिंगल इंस्टीट्यूशन है, इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम को संभालता है, exchange rate stability, BOP, bail out वगैरह को संभालता है। इनके बारे में अभी अब तो आपको आइडिया होगा मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट चीज़ है कि रिसोर्सेज जो कोटा सब्सक्रिप्शंस के थ्रू रिसोर्सेज यानी कि पैसे, अ, लोन, अ, में देना और फिर हेल्प करना, ये सारी चीज़ें आईएमएफ का मेन एम है। वर्ल्ड बैंक क्या है, 5 इंस्टीट्यूशंस का ग्रुप है जो कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ काम कर रहा है। लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग, अ, में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, जैसा कि हमने देखा आईडीए के जो लोन से 10 से 25 साल के लोन, ठीक है, तो that is great. और प्राइवेट एंटरप्राइजेस को भी हेल्प कर रहे हैं, दोनों ही चीज़ें कर रहे हैं जो पुअर कंट्रीज है and also private, uh, investment. IBRD IFC जो है बोरो करते हैं बट आईडीए डोनेशंस पे चलता है, ठीक है, that is the thing. अब नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो हमने इन्वेस्टमेंट्स एंड जो, अ, आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक को अच्छे से स्टडी कर लिया, उनके फंक्शन सारी चीज़ें देख ली, डिफरेंसेस देख ली। फाइनली तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को भी हम स्टडी करते हैं। तो इससे रिलेटेड थोड़ी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं कि अगर चाइनीज़ जो पूरा, अ, चाइना बाज़ार में आप देखते हो कि पूरे प्लास्टिक प्रोडक्ट भरे हुए हैं, वहाँ पर जो प्लास्टिक प्रोडक्ट्स है let's say 10 rupees के मिल रहे हैं, तो इंडियन जो प्लास्टिक प्रोडक्ट्स बना रहे हैं इंडिया में उनका दाम थोड़ा सा हाई है, इवन दो वो बाहर से इंपोर्ट हो रहा है, इंडिया में आ रहा है, फिर भी हाई है। तो ऐसे में इंडिया कर क्या सकता है? तो मोस्टली लोग यही खरीदेंगे, ऑब्वियसली पैसे जिसके, अ, जिसमें कम लग रहे हैं वही खरीदेंगे, right. India is a developing country, तो इतना, अ, जितना भी देशभक्ति हो बट ये चीज़, अ, करते हैं। और इवन दो आपको नहीं भी चाहिए फिर भी आपके पास चाइनीज़ प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। तो वो शायद आपको बताना हो जिस तरीके से आप इस सेशन को <laughs> देख पा रहे हो, that is also Chinese product. तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर इंडिया के कुछ राइट्स है और वो डब्ल्यूटीओ के तहत उनको इंडिया एक्सरसाइज कर सकता है अपने जो इंडिजिनस, अ, प्रोडक्शन है उसे थोड़ा सा प्रमोट करने के लिए। सबसे पहला, पहली चीज़ है कि इस पर ड्यूटी लगाई जा सकती है with in the WTO norms और रूल्स जो बनाए गए इंटरनेशनली उनके अंदर। ड्यूटी लगाने का मतलब है कि इस पर थोड़ा सा टैक्स लगा दिया 5 रुपीज़। अब क्या है, ये 15 रुपीज़ का हो गया और ये दोनों कंपटीशन एक दूसरे के साथ कर रहे हैं, जिसकी क्वालिटी अच्छी होगी। जो अब तो आप देशभक्ति दिखाओगे डेफिनेटली ये खरीदोगे, उसे हम टैरिफ कहते हैं। इसके अलावा कोटा भी हो सकता है कि भाई 10 रुपए वाले जो ये आ रहे हैं आप सिर्फ 40, अ, जो बकेट से वही ला सकते हो इंडिया में, उससे ज़्यादा नहीं, तो वो कोटा सेट कर दिया जा सकता है। इसके साथ साथ नॉन टैरिफ बैरियर्स भी, यानी कि आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, इसमें ये मिला, एमएसजी मिला, ये वो कह सकते हैं, ठीक है। तो वो नॉन टैरिफ बैरियर्स भी यहाँ पर होते हैं। तो तीन तरीके से हम इस चीज़ को, इस सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं और चाइनीज़ जो प्रोडक्ट्स इंडिया में आ रहे हैं उनको रेगुलेट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से आ रही हैं?
वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में जो बहुत सारे कंट्रीज उसके पार्ट हैं, सभी ने एक साथ डिसाइड किया है कि ये हमें इस तरीके से हैंडल करना है, इन तीन चीज़ों से आ, हम इस सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे एग्रीमेंट्स जो है वो किए गए हैं। तो इस ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत हुई थी 1948 में general agreement on tariff and trade नाम की एक एग्रीमेंट की गई थी, और इस एग्रीमेंट के तहत बहुत सारे जो कंट्रीज है जो एक दूसरे के साथ ट्रेड करना चाहते हैं वो नेगोशिएट करने लगे, यानी कि अलग-अलग प्लेसेस पे मिल रहे थे, वो मीटिंग कर रहे थे, मीटिंग के साथ वो नेगोशिएट करते थे कि और हमें किस तरीके के एग्रीमेंट की ज़रूरत है और आगे हमें और क्या करना चाहिए इंटरनेशनल ट्रेड को और बेटर करने के लिए। तो 1948 में GATT का एस्टेब्लिशमेंट हुआ। धीरे-धीरे अब इन्हें लगा कि एक जो उरुग्वे राउंड हुआ था, उरुग्वे एक जगह है, वहाँ पर नेगोशिएशंस हुए थे। 1986 से 1994 तक चले ये नेगोशिएशंस की और क्या-क्या हमें करना है। तो ये जो नेगोशिएशन है उनका एक रिजल्ट आया कि वर्ल्ड एक ऑर्गेनाइजेशन हमें एस्टैब्लिश करनी चाहिए, सिर्फ एक एग्रीमेंट नहीं, एक ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश करनी चाहिए। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को 1994 में लाने का प्रपोजल आया। 1995 में actually world trade organisation was established. Geneva में इसका हेडक्वार्टर है, स्विट्जरलैंड में। टॉप डिसीजन मेकिंग बॉडी इसकी गवर्निंग काउंसिल है। जैसे वहाँ पे हमने देखा था बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, यहाँ पर एक टॉप डिसीजन मेकिंग बॉडी है गवर्निंग काउंसिल। इसके अलावा 164 स्टेट्स, कस्टम टेरिटरीज इसके पार्ट है। 98% वर्ल्ड ट्रेड जो है कवर्ड है इस डब्ल्यूटीओ के अंडर। मेन क्या है एम इसका? कंट्रीज के बीच में एग्रीमेंट्स करवाना जिसके बेसिस पर ट्रेड होगा, मल्टीलेटरल नेगोशिएशंस करवाना, उसके लिए एक प्लेटफॉर्म है ये, डिस्प्यूट्स को सेटल करने के लिए अगर कोई ट्रेड रिलेटेड इश्यूज हैं, जैसा कि हमने ये देखा एग्जांपल जहाँ पर चाइनीज़ के जो प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर हमने थोड़ा सा जो है ड्यूटीज़ लगा दी है। अब चाइनीज़ जो प्रोडक्ट्स दे रहे हैं तो उनका नुकसान होगा, इजंट it? तो ऐसे में चाइना जो है ऑब्जेक्शन खड़ा कर सकता है, तो वहाँ पर एस्टैब्लिश होता है एक डिस्प्यूट, तो उसे सेटल करने का पूरा मैकेनिज्म है डब्ल्यूटीओ का, साथ के साथ पूरे इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करता है। तो दो चीज़ें हम पूरा कवर कर चुके हैं, economic development and trade. Trade से रिलेटेड और भी कुछ पहलुओं को हम देखेंगे, and then we will move on to discuss regional cooperation. तो ट्रेड डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड ये हम कह सकते हैं कि 1948 में जो जीएटीटी बना था उसका भी इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर था। फाउंडिंग मेंबर यानी कि जब इसे बनाया जा रहा था इंडिया उस ग्रुप का पार्ट था। इसके साथ साथ 1995 में जब डब्ल्यूटीओ बनाएगा तब भी 2001 के सेशन से इंडिया एक one of the most outspoken, यानी कि डेवलपिंग कंट्रीज के हित के लिए का बात, बात करने में बहुत आगे रहता है इंडिया। डब्ल्यूटीओ के एस्टेब्लिशमेंट में भी इंडिया पार्ट बना था, तो डब्ल्यूटीओ का भी फाउंडिंग मेंबर है।
टैरिफ्स और नॉन टैरिफ बैरियर्स को रिड्यूस करने से रिलेटेड कई सारे एग्रीमेंट्स किए गए हैं। उनमें से कुछ एग्रीमेंट्स के हम यहाँ पे नाम देख रहे हैं। ट्रिम्स एग्रीमेंट, जहाँ पर ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स, अ, से रिलेटेड है ये। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स आईपीआर से रिलेटेड, यानी कि लेट्स से इंडिया में गाना बनाया जा रहा है और उसे कॉपी कर लिया जा रहा है, ट्यून को या फिर वर्डिंग को कॉपी कर लिया जा रहा है किसी और कंट्री में, तो दैट इज़ नॉट करेक्ट। ये एक एग्जाम्पल है। इसी तरीके से बहुत सारे जो है पेटेंट्स वगैरह से रिलेटेड ये एक एग्रीमेंट है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड एग्रीमेंट, यहाँ पर जो प्रोडक्ट्स, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, उस पर काफ़ी ज़्यादा सब्सिडीज़ वगैरह दिए जाते हैं, तो एग्रीमेंट की ज़रूरत है। इसके साथ साथ सैनिटरी एंड फाइटोसैनिटरी मेजर्स, जैसा कि मैंने आपको कहा नॉन टैरिफ बैरियर्स, यानी कि इसमें एमएसजी है, इसमें आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, ये सब कह, कहकर इंपोर्ट एक्सपोर्ट को रोका जा सकता है, तो उससे रिलेटेड एग्रीमेंट की, मल्टी फाइबर एग्रीमेंट ये भी हुआ, ठीक है। These are the things. अब डब्ल्यूटीओ की ट्वेल्थ मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस जो हमने देखा था, अ, जो टॉप डिसीजन मेकिंग बॉडी है, उसकी कॉन्फ्रेंस 2022 में हुई, उससे रिलेटेड यहाँ पे बताया गया कि किस किस चीज़ से रिलेटेड वहाँ पे डिसीजंस लिए गए। फिशिंग सब्सिडीज, फिशिंग से रिलेटेड भी सब्सिडीज दिए जाते हैं, उससे रिलेटेड डिसीजन। फूड इनसिक्योरिटी जो पूरी दुनिया में है उससे रिलेटेड डिसीजन, कोविड वैक्सीन से रिलेटेड, क्योंकि 2022 का साल अभी कोविड पूरी तरीके से गया नहीं है। कस्टम टैरिफ जो मॉ-, अ, मॉरिटोरियम है इलेक्ट्रॉनिक गुड्स पे, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक गुड्स पे टैरिफ लगाया जो जा रहा है, तो कुछ कंट्रीज मॉरिटोरियम यानी कि थोड़ा देर से हम, अ, इनको इम्प्लीमेंट करेंगे, ये पूछ रहे थे, उससे रिलेटेड डिसीजन लिया गया। एंड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, यानी कि जो इंडिया, इंडिया का लेट से समुंदर है, समुंदर का जो एरिया है थोड़ा सा बाहर का एरिया, वो इंडिया का समुंदर कहलाता है, तो उसे ex-, अ, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहा जाता है। तो वो जो, अ, सी एरिया है उससे रिलेटेड भी बातें की गई हैं कि इसमें किस तरीके के राइट्स हैं एंड ऑल। ओके, तो these are the things. Now let us try to answer this question. Which among the following is correct? International Financial Centre makes low interest loans to member nations. ठीक है, आईएफसी क्या है? प्रॉफिट और प्राइवेट सेक्टर के लिए है, तो लो इंटरेस्ट लोन क्यों देगा, ये गलत है। करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। IFC provides grants to poorest nations, वो भी गलत है। IBRD concentrates on high income countries, नहीं आईबीआरडी नहीं है। Indian Development Association, sorry International Development Association focuses on world's poorest countries, तो ये सही है, है ना। आईडीए जो है वर्ल्ड के पोरेस्ट कंट्रीज पर कॉन्सेंट्रेट करता है, so D will be the right answer. Now हम, अ, फटाफट से रीजनल कोऑपरेशन जो है उससे रिलेटेड डिस्कशन कर लेते हैं, यानी कि कुछ कंट्रीज जो आसपास हैं और जिनके रीजनल इश्यूज मैच कर रहे हैं, इश्यूज जो है मैच कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल साउथ एशिया में पॉवर्टी एक बहुत बड़ा इश्यू है, तो इस तरह के कंट्रीज एक साथ आकर ग्रुपिंग करके इसको कैसे हैंडल करना है ऑन अ रीजनल लेवल वो, अ, करते हैं, राइट। तो इससे रिलेटेड यहाँ पर ये देखा गया है South Asian Association for Regional Cooperation SAARC, ये एस्टेब्लिश किया गया है। ऑब्वियसली ये साउथ एशियन कंट्रीज इसका पार्ट है, इंडिया भी है। तो कौन-कौन से कंट्रीज हैं? ये हैं अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। ठीक है, तो इसको याद कैसे रखना है? पेन, एमबीबीएस, ऐसे आप याद रख सकते हैं, एमबीबीएस पेन। ये एक बहुत ही अच्छा, अ, जो है न्यूमोनिक है। एमबीबीएस क्या है? मालदी-, मालदीव्स, बांग्लादेश, भूटान एंड श्रीलंका, ठीक है, ये एमबीबीएस हो गया। और पेन क्या है? Pakistan, Afghanistan, India and Nepal, right. तो दा-, इस तरीके से आप याद रख सकते हो, शॉर्टकट है। South Asian nations including India are part of this. 1985 में एस्टैब्लिश किया गया, काठमांडू नेपाल में इसका जो है हेडक्वार्टर्स है। South Asian free trade agreement लाने की कोशिश की गई है फर्स्ट जनवरी 2006 में। नेक्स्ट है बिम्स्टेक। ये क्या है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. तो बे ऑफ बंगाल के इर्द गिर्द जो कंट्रीज है वो सब इसके पार्ट है। यहाँ पर भी, अ, जो है आप देखोगे एमबीबीएस तो है ही, बट एम यहाँ पर चेंज हो रहा है, म्यांमार है यहाँ पर, ठीक है। एम बी बी एस तो सेम है, बांग्लादेश, भूटान एंड श्रीलंका इसके पार्ट हैं। एंड नेक्स्ट क्या है? एन आई टी, ऐसा आप याद रख सकते हैं, M B B S and N I T. N I T is Nepal, India, Thailand, ठीक है। तो थाईलैंड एक्चुअली बिम्स्टेक का पार्ट है। तो these are the things. 22% world population, GDP 2.7 trillion dollars के आसपास है। एंड इस ये 1997 में एस्टैब्लिश किया गया बैंकॉक डिक्लेरेशन के बेसिस पर, राइट। तो ये चीज़ है, फर्स्ट समिट इसका थाईलैंड में हुआ था। These are the things. अब हम आगे बढ़ रहे हैं आसियान। आसियान क्या है? Association of South East Asian Nations. तो यहाँ कहीं इंडिया है यहाँ, और उसके ईस्ट में अगर हम जाएँगे तो ये नेशंस आएँगे, 10 कंट्रीज है एक्चुअली। ये एक रीजनल ब्लॉक है, जकार्ता इंडोनेशिया में इसके हेडक्वार्टर है। कौन कौन से? Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Singapore, Brunei, Indonesia, Philippines, ये सब इसके पार्ट है। तो these are the South East Asian nations. इसके बाद regional, uh, comprehensive economic partnership, RCEP एक पार्टनरशिप जिसका इंडिया पार्ट नहीं, uh, जो है, uh, पार्ट होने से मना कर दिया इंडिया ने। तो ये, अ, अ, आसियान और उसके साथ साथ 5 और कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट करने वाले थे ट्रेड में, ठीक है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की तरह से ये करने वाले थे, जहाँ पर जो कस्टम्स है, टैरिफ्स है वो कम करने होंगे कंट्रीज को, ये सारी चीज़ें। तो इंडिया एक्चुअली पहले पार्ट था इसका, 5 कंट्रीज में एक था, बट चाइना के साथ कस्टम टैरिफ कम करना हमारे लिए बहुत डेंजरस है। इवन ऑस्ट्रेलिया के साथ, न्यूजीलैंड, ये भी जो डेयरी प्रोडक्ट्स है उसमें बहुत ही आगे हैं, इस वजह से these things are really difficult. तो, अ, इंडिया बाहर निकल गया, बट ये ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड एक ग्रुपिंग है। अब नेक्स्ट है यूरोपियन, अ, जो स्टेट्स हैं, अ, कंट्रीज हैं वो सब मिलकर कुछ ग्रुपिंग्स बनाए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है यूरोपियन यूनियन। तो इसमें, अ, एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक यूनियन है। ये सारे जो है एक ही कंट्री की तरह काम करने की कोशिश कर रहे हैं as part of the European Union. इनका खुद का जो है अलग से एक यूरोपियन सेंट्रल बैंक है, सभी का एक ही बैंक है, ठीक है। छोटे-छोटे कंट्रीज है क्योंकि यूरोप में, but all of them are almost, uh, developed countries, तो इस वजह से। नेक्स्ट क्या है, यूरोजोन यानी कि इनका सबका मिलाकर एक बैंक है, तो that is eurozone. तो यहाँ पर आप जो ऑरेंज ऑरेंज देख रहे हो ये सारे यूरोजोन के पार्ट हैं। नेक्स्ट है स्केजन मोबिलिटी। तो स्केजन क्या है, ये एक ग्रुप है इन सभी कंट्रीज का जो विथ वीज़ा फ्री आप कह सकते हो मूवमेंट यहाँ पर होता है, वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। जैसे इंडिया नेपाल में किया जा सकता है वैसे वीज़ा फ्री मूवमेंट किया जा सकता है इन कंट्रीज़ के बीच, उन कंट्रीज़ के जो सिटीजन है उनके द्वारा, ठीक है। तो वो स्केजन मोबिलिटी से रिलेटेड ये ग्रुपिंग है। तो these are the things you. और यूरोपियन यूनियन के बारे में और चीज़ें देखें तो 1993 में एस्टैब्लिश किया गया है मास्ट्रिक्ट ट्रीटी के बेसिस पर। नोबेल प्राइज़ 2012 में पीस रिकंसिलिएशन डेमोक्रेसी के लिए इसे मिला था। 1999 में यूरोजोन एस्टैब्लिश किया है इन्होंने। 19 आउट ऑफ 28 जो कंट्रीज हैं सभी ने यूरो को as a currency and European Central Bank जो फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है उस वहाँ पर उसका हेडक्वार्टर्स है, उसे अपना सेंट्रल बैंक बना दिया। और इन सभी कंट्रीज के एक ही सेंट्रल बैंक है। सोचो साउथ एशिया में हमने पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, म्यांमार, भूटान सब मिलके एक ही सेंट्रल बैंक आरबीआई को जो है अडॉप्ट कर लिया, तो उस तरह का है। ओईसीडी को एस्टैब्लिश किया है इन्होंने 1961 में, 36 मेंबर्स, हेडक्वार्टर्स इसके पेरिस में। अब ओईसीडी क्या है, जैसा कि हमने देखा उस समय 36, now 38 members, European, American, Pacific nations. पहले भी हम ये चीज़ देख चुके हैं, 80% ट्रेड जो है वर्ल्ड का वो, ये सभी इकोनॉमिक जो डिसीजन है उससे रिलेटेड कोऑपरेट करते हैं एंड डेवलपमेंट रिलेटेड डिसीजंस लेते हैं। अब group of nations G seven के, के बारे में आपने सुना होगा। तो जी सेवन क्या है, one of the most developed economies जो हैं वो जी सेवन का पार्ट है। Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ये सारे जी सेवन के पार्ट है। एक्चुअली पहले ये जी एट था, रशिया भी इसका पार्ट था, वो भी one of the most developed economy है, बट इसे बाहर कर दिया गया 2014 में। और इसके अलावा ये जो जी सेवन है इसके साथ साथ रशिया, इसके साथ आप देख सकते हो one two three two five बारह जो नेशंस है ये सब भी इसके पार्ट है। तो ये एट हो गए and then twelve more nations G twenty के पार्ट है, जिसमें इंडिया भी है, ठीक है। नाम याद रख सको तो it is really good, but उतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, बट जस्ट जी ट्वेंटी का पार्ट इंडिया है, जी सेवन का इंडिया पार्ट नहीं है, जी एट का नहीं है। 1975 में जी सेवन, जी ट्वेंटी को 1999 में स्टैब्लिश किया गया। टू थर्ड वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है वो जी ट्वेंटी का पार्ट है, 85% global G D P and 75% global trade जो है इनके थ्रू, जी ट्वेंटी के थ्रू होता है। नेक्स्ट हमारा है ये ऑयल प्रोड्यूसिंग जो कंट्रीज हैं उनका एक ग्रुपिंग, ठीक है। तो ये मेनली ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं और ये आ, सारे जो हैं ऑयल क्योंकि एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इस वजह से प्राइजेस को कंट्रोल करना, कंडीशंस को कंट्रोल करने से रिलेटेड एक ग्रुपिंग उन्होंने बनाई। Ecuador, Venezuela, Equatorial Guinea, Gabon, Angola, ये सारे आप देख रहे हो, ईरान, कतार, इराक, कुवैत, ये सब इसके पार्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ फाउंडिंग मेंबर्स कौन कौन है? Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia and Venezuela. Vienna में इसका जो है हेडक्वार्टर्स है। इसके साथ कतार को एक्चुअली एलिमिनेट कर दिया गया था 2019 में, ठीक है। अब ये ओपेक जो है एक इन कंट्रीज के साथ साथ एक ओपेक प्लस भी बनाने का सोच रहा है, क्योंकि रशिया भी one of the biggest exporter है ऑयल का, तो रशिया के साथ साथ और कंट्रीज को जोड़ जोड़ने के साथ ओपेक प्लस को बनाने का सोचा जा रहा है। नेक्स्ट है North American free trade agreement. तो नॉर्थ अमेरिकन जो कंट्रीज है, कनाडा, यूएस, मैक्सिको, ये तीनों मिलकर ये बना रहे हैं। 1994 में बना था ये, ठीक है। APEC countries, Asia Pacific Economic Cooperation, ये सारे एशिया पैसिफिक, एशिया के जो कंट्रीज है एंड पैसिफिक, ये अक्रॉस the Atlantic, ठीक है। तो ये सब इसके पार्ट हैं। These are the things. 1989 में एस्टैब्लिश किया गया, 21 मेंबर्स इसके पार्ट हैं। अब नेक्स्ट है मर्क्यूजोर। मर्क्यूजोर एक कॉमन मार्केट है और ये आ, हमारा जो साउथ अमेरिका का आ, के कंट्रीज है, Argentina, Brazil, Paraguay, Uruguay, Venezuela, ये सब इसके पार्ट है। 1995 में एस्टैब्लिश किया गया है कॉमन मार्केट और इसके official language Spanish and Portuguese हैं, ठीक है। इसके साथ इंडियन ओशन के जो रिम कंट्रीज हैं उन्होंने भी ग्रुपिंग बनाई है। इसका नाम Indian Ocean Rim Association for Regional Cooperation है। सिंपल 97 में इंडिया भी इसका पार्ट है क्योंकि इंडियन ओशन ऑब्वियसली, तो पोर्ट लुई जो मॉरिशस है वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। 22 मेंबर्स है, 9 कॉन्वर्सेशन पार्टनर है। इसके साथ इंडिया एक फाउंडर मेंबर भी रह चुका है। Okay, these are the things. Now let us answer this question, which nation is not a member of South Asian Association for Regional Cooperation, यानी कि सार्क का मेंबर नहीं है, ठीक है। इंडिया, मालदीव्स, पाकिस्तान, थाईलैंड। तो थाईलैंड हम जानते हैं कि ये बिम्स्टेक का पार्ट है, सार्क का नहीं है। बे ऑफ बंगाल के जो कंट्रीज है उनका पार्ट है। तो D will be the right answer. Now let us move to the next part. तो ये वाला हो गया है। नेक्स्ट है एसडीजीज। काफी लंबा चौड़ा चैप्टर है ये, these two are small, तो आगे हम फटाफट से इन दोनों को डिस्कस कर लेते हैं। एसडीजीज और क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड ये चैप्टर है। तो क्लाइमेट चेंज क्या है हम देखते हैं, पोलर बेयर का इस तरीके का हाल, फ्लड्स हो रहे हैं, कहीं पानी नहीं आ रहा है, वाइल्ड फायर्स, ये सब हम देखते हैं। तो these things तो हैं ही, और mainly climate change is related to increase in जो ग्लोबल वार्मिंग के जो गैसेस हैं। तो हमारा जो अर्थ है उसके इर्द गिर्द ये गैसेस इकट्ठा हो जाते हैं और जब सन की सन के रेज जो आते हैं उससे हीट है वो एस्केप करती है, हिट करके अर्थ को एस्केप करती है। ये गैसेस एस्केप करने नहीं देते हैं, यहाँ पे जमा है फॉर एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये गैसेस एक्चुअली इनको अब्जॉर्ब कर लेते हैं। That is why इन्हें ग्लोबल वार्मिंग गैसेस, ठीक है, ये कहा जाता है।
एंड, uh, इसी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड के रिलीज को बहुत ही ए, क-, पूरे दुनिया के लिए डूम्ड माना जाता है। ग्रीन हाउस गैस, अ, इसे जो है कहा जाता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट इसे कहा जाता है। तो अर्थ के इर्द गिर्द एक लेयर बना देना, that is called green house effect. तो ये ग्रीन हाउस गैस है। ग्रीन हाउस गैस का example is carbon dioxide, even methane है, और साथ के साथ सी ओ टू एक पोल्यूटेंट भी है। अगर हम एब्जॉर्ब करेंगे, अगर हम, अ, सॉरी इनहेल करेंगे सी ओ टू को, कार्बन डाइऑक्साइड को, तो वो हमारे लिए हार्मफुल है। स्मोक इनहेल करके देखा आपने तो हार्मफुल होता है वो। इस, अ, वजह से हम ये कह सकते हैं कि there is need for reduction in the emissions. और ये हुआ था 2020 में जब कोविड हुआ था, लोग बाहर नहीं जा रहे हैं, इंडस्ट्रीज नहीं चल रहे हैं, कम हुआ था, लेकिन 4% फिर इंक्रीज हुआ 2021 में, और 14% पूरे के पूरे डेकेड में ये इंक्रीज हुआ है। तो ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज है ये। और आगे जाकर इसके वजह से जो एक्सट्रीम क्लाइमेट्स हम देख रहे हैं, गर्मी में सर्दी होना, गर्मी में बारिश होना, ये सारी चीज़ें, सर्दी बहुत ज़्यादा होना, वो सब, आ, जो है इसका ही इफेक्ट है। और इसे, इस चीज़ को हम क्लाइमेट चेंज कहते हैं। और इतना जो, अ, इफेक्ट्स है वो भी हम आगे देखेंगे। तो these are the thing. तो कॉन्सिक्वेंसेस इसके क्या है, ग्लोबल वार्मिंग, पूरा जो, अ, अर्थ है, ग्लोब है, वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हीट हो जा रहा है, आइस कैप मेल्ट हो रहे हैं, सी लेवल्स राइज कर रहे हैं, फूड सप्लाई जो है कम हो रही है, लॉन्ग टर्म टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, यानी कि टेम्परेचर पूरे, अ, अर्थ का इंक्रीज होता ही जा रहा है, and there is no reverse. ठीक है, रिवर्स इसका है ही नहीं, एवरेज टेम्परेचर्स इंक्रीज हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल पिछले साल गर्मी में आपके, अ, इंडिया में लेट से 40 डिग्रीज के आसपास एवरेज होगा, अगले साल 41 होगा, ठीक है, तो उससे नीचे नहीं जाएगा। तो that is the thing. Long term weather भी इससे इफेक्ट हो रहा है। पावर, इससे क्या होगा, सबसे ज़्यादा पुअर पीपल, जो रिच हैं वो तो एसी में बैठे हैं, बट पुअर पीपल पर इफेक्ट होगा इसका, उनकी हेल्थ खराब होगी, उनकी इकोनॉमिक जो लाइफ है वो पूरी इफेक्ट होगी, इनइक्वालिटी भी यहाँ पर इंक्रीज हो रही है। तो सोल्यूशन क्या है इसका, international collaboration, disaster risk reduction और सस्टेनेबल डेवलपमेंट और स्टेक होल्डर्स का रोल, यानी कि इंटरनेशनली हमें कोलैबोरेट करना होगा। ठीक है, लेट्स से इंडिया ने खाली जो है पूरा ऑर्गेनिक बन गया इंडिया तो नहीं चलेगा, फिर भी क्लाइमेट के, क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट्स होंगे, क्योंकि बगल में और भी कंट्रीज है जो कि एक्चुअली, अ, ऑर्गेनिक और, अ, जो है सस्टेनेबल नहीं बने हैं। ठीक है, तो उनका इफेक्ट तो हो गई। तो इस वजह से इंटरनेशनल कोलैबोरेशन चाहिए, ये नहीं कि कोई एक कंट्री कर रहा है काफ़ी है। डिजास्टर रिस्क को रिड्यूस करने की कोशिश करनी चाहिए। अब तो ये तो जो हो रहा है वो तो भाई होगा ही, और क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट्स होंगे ही, तो उस रिस्क को कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जहाँ पर हम जो प्रोसेसेस कर रहे हैं वो एनवायरनमेंट को ध्यान में रख के करें। बाकी रोल ऑफ स्टेक होल्डर्स का क्या रोल है इसमें, फॉर एग्जांपल बैंक्स का क्या रोल है, वो सब हम देखेंगे। तो इनको डिटेल में देखते हैं। International collaboration and disaster risk reduction में यूनाइटेड नेशंस एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। कोलैबोरेट कैसे करेंगे, जब एक फोरम होगा, एक प्लेटफॉर्म होगा, that is United Nations. United Nations का मेन एम क्या है, peace, human rights, international justice, economic and social growth, ये सारे एस्टैब्लिश करना यूनाइटेड नेशंस का मेन एम है।
न्यू जो एम्स है, एड्स एलिमिनेशन, बिग डेटा को किस तरीके से हैंडल करना है, क्लाइमेट चेंज वगैरह, इसके नए एम्स हैं। यूनाइटेड नेशंस के एक्टिविटीज़ की अगर हम बात करें तो कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना सबसे पहला काम है यूनाइटेड नेशन का, because दो वर्ल्ड वॉर के बाद जो है इसे एस्टैब्लिश किया गया एंड then we thought कि ज़रूरी है। पीस कीपिंग हो गया, डिजास्टर रिलीफ भी बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ है जहाँ पर यूनाइटेड नेशंस हेल्प करता है। एजुकेशन हो गया, वुमेन एम्पावरमेंट, एटॉमिक एनर्जी और सोशल सिक्योरिटी एल्डरली को देने का काम। तो <clears throat> United nation के नेगोशिएशंस जो हैं उसके बेसिस पर हमने डिसाइड किया कि 45% जो ग्लोबल एमिशंस हैं उन्हें हम कम करेंगे ताकि 1.5 डिग्रीज यानी कि पूरे ग्लोब का जो टेम्परेचर है वो अगर 1.5 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो जाता है फॉर एवर, हमेशा के लिए इंक्रीज हो गया, तो डिवास्टेटिंग इफेक्ट्स होंगे उसके, इवन 1.5 डिग्री सेल्सियस आप सोच सकते हो, तो वो नहीं होने देना है इस वजह से। और इससे रिलेटेड ही हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स लेकर आए हैं। हमने कहा है कि भाई ये कंट्री को इस तरीके से ऐसे ये चीज़ कम करनी ही होगी, वरना सारा जो क्लाइमेट चेंज है वो बहुत हाई रेंज तक चला जाएगा। ठीक है, उसी का पार्ट ये सारी चीज़ें। तो हम देख लेते हैं कि कैसे ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट आया। ये सबसे पहले बात की गई थी इसके बारे में UN conference on human environment Stockholm में 1972 में। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, तो डेवलपमेंट तो हम कर रहे हैं किस तरीके का, इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रहे हैं। इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, तो इससे थोड़ा सा स्टेप आगे है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हम ये कह रहे हैं कि क्या-क्या कह रहे हैं, अगर आपको याद है you can let me know in the chat box comment section कि जीडीपी तो इंक्रीज हो रही है, नेशनल इनकम इंक्रीज हो रही है, इसके साथ साथ पॉवर्टी कम हो रही है या नहीं, अनएम्प्लॉयमेंट कम हो रही है या नहीं, इनकी भी हम बात कर रहे हैं। That is economic development. अब इसके साथ जो सोशल जो एस्पेक्ट्स है वो तो हमने देख लिया, अब एनवायरमेंटल एस्पेक्ट्स भी हम जब ध्यान में रखेंगे that is called sustainable development. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट में क्या है, इकोनॉमी आ जाता है, इसके साथ सोशल डेवलपमेंट आ जाता है एंड एनवायरमेंटल डेवलपमेंट भी आ जाता है। तो इनका जो ये कॉम्बिनेशन है that is sustainable development. ठीक है, सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर आगे बढ़ना, मेनली एनवायरनमेंट रिलेटेड ये है। ठीक है, 1972 में पहली बार सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई। इसके अलावा 1992 में एक कॉन्फ्रेंस किया गया था, UN conference on environment and development, UNCED, Rio de Janeiro नाम की इस जगह पर। ठीक है, तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट कुछ अग्रीमेंट्स को लेकर आए थे, कुछ कॉन्फ्रेंसेस किए गए थे। UN F triple C framework convention on climate change नाम का, U N C B D नाम का कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, इस तरीके से U N C C D, ये डेजर्टिफिकेशन से रिलेटेड एक कॉन्फ्रेंस की गई थी। तो ये कॉन्फ्रेंस किए गए थे और इसके बाद कहा गया कि ये हर साल जो है इसका कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज ये किया जाएगा, जो भी पार्टीज कॉन्फ्रेंस का पार्ट बनी है और आगे जो बनना चाहती है वो सब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी को हर साल अटेंड करेंगे, ठीक है। तो हर साल इसकी फिर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती है, राइट। तो these are the things. और ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में हम कई इंपॉर्टेंट स्टेप्स लेते हैं and one of the important steps हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड गोल्स को अडॉप्ट करना, जो कि 2015 में हमने लिया। 2012 में रियो प्लस ट्वेंटी ये किया हमने, ठीक है, 1992 में ये किया गया था, then 2012 20 साल हो गए, तो Rio plus twenty UN, uh, conference on sustainable development. 2015 एक इंपॉर्टेंट ईयर है, पेरिस में ये, अ, कॉप 21 हुआ था, conference of parties 21, twenty first conference of parties हुआ था, जहाँ पर U N F triple C, C B D, U N C C D के, अ, सी ओ पी हुए थे। And U N F triple C का जो कॉप हुआ था उसमें हमने 17 एस डी जीज यानी कि 17 गोल्स पूरे दुनिया के सारे कंट्रीज इस, इन गोल्स को अचीव करने का काम करेंगे और उसके इससे रिलेटेड 169 टारगेट्स को रखा गया था। गोल तो अचीव करना है, लेकिन आपके छोटे-छोटे टारगेट्स क्या होने चाहिए तो अचीव that goal. तो 169 ऐसे टारगेट्स 2030 तक हम अचीव करेंगे। इसके लिए हर एक कंट्री को कहा गया कि आप अपने नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, यानी कि इंडिया क्या कंट्रीब्यूट कर रहा है इस गोल को पूरा दुनिया अचीव करे, इसके लिए इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन होगा वो देना होगा आपको in a very proper form, ठीक है। That is called NDC. I hope पूरा सेटअप आपको समझ में आया। 2015 में एक, अ, कॉन्फ्रेंस हुई, उसको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 21 या कि ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस हुआ आफ्टर this, ठीक है, आफ्टर, अ, सॉरी 92 के बाद 2015 में यहाँ पर हमने 17 गोल्स अडॉप्ट किए, 169 टारगेट्स जिनके थे 2030 तक हम उन गोल्स को अचीव करेंगे ताकि क्लाइमेट चेंज को हम एक तरीके से जो है, अ, उससे, अ, रेसिस्ट करने का पूरा जो, अ, पावर है वो मिले, साथ के साथ आगे और क्लाइमेट चेंज को हम इफेक्ट ना करें, ठीक है। इससे रिलेटेड कंट्रीज क्या कंट्रीब्यूट करेंगे, those were part of NDC. अब 2021 में UN, uh, climate change conference, UNF triple C का कॉन्फ्रेंस यूके में हुआ था, राइट। और आगे 2022 में ये, अ, शर्म एल शेख, अ, इजिप्ट में एक जगह है, वहाँ पर हुआ था 2022 में, ठीक है। 2022 में लॉस एंड डैमेज से रिलेटेड एक फंड एस्टेब्लिश करेंगे ये कहा गया। लॉस एंड डैमेज जो, अ, बहुत ही पुअर नेशन है, let's say island nation है, पैसिफिक में छोटे-छोटे आइलैंड नेशन है, तो जब सी लेवल राइज हो रहा है तो ये आइलैंड नेशन का थोड़ा-थोड़ा पार्ट जो है वो सी से कवर होता जा रहा है, ओके। तो पूरे दुनिया के कर्मों की वजह से उस, उनका फल जो है ये नेशन को भुगतना पड़ रहा है, धीरे-धीरे उसका अस्तित्व ही नहीं रहेगा। तो that is called loss and damage और उससे रिलेटेड फंड एस्टेब्लिश करना, ठीक है। Next, which among the following is or are the primary goals of United Nations? Maintaining peace, safeguarding human rights, building framework for international justice, combating challenges like AIDS. ये चारों ही प्राइमरी गोल्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, isn't it? So D will be the right answer.
अब हम आगे बढ़ रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, इन 17 गोल्स को देख रहे हैं यहाँ पर। सभी गोल्स को याद रखने की कंप्लीट ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपको याद हो तो that is good. ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कब लेकर आए थे हम? 2015, और यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ये बैठी थी जिन्होंने ये गोल्स को फाइनलाइज किया। पहला गोल क्या है? नो पॉवर्टी, पॉवर्टी नहीं होना चाहिए, zero hunger, good health and well being, quality education, gender equality, clean water, ये सारे जो है आपके गोल्स। इनमें से काफ़ी इंपॉर्टेंट एक गोल है गोल नंबर 13, क्या है वो? क्लाइमेट एक्शन, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट गोल है, क्लाइमेट चेंज को रिवर्स करना और फिर उससे रेजिलिएंट बनने से रिलेटेड एक्शन हमें लेना होगा, that is the thing, ठीक है। तो ये 17 गोल्स और इनके अंडर बहुत सारे हमारे आ, कह सकते हैं कि there are various targets, 169 targets. तो ये चीज़ें अब हमने ये चीज़ें तो देख ली कि international collaboration, disaster risk reduction, ये सब कैसे आ, किया गया है, और आगे हम देख रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड और भी कुछ चीज़ें। तो जो इफेक्ट हो रहा है जीडीपी पे, अगर हम एनवायरनमेंट से रिलेटेड काम नहीं करेंगे तो वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि 2.8% जीडीपी का रिडक्शन हो जाएगा सारे कंट्रीज का 2050 तक। इम्पैक्ट्स क्या क्या होंगे? हिमालय मेल्ट हो रहे हैं, सी लेवल राइज हो रहा है, आप देख सकते हो मेल्टिंग किस तरीके से 1921 में इतना था, अब ऐसे Mount Everest, and then sea level किस तरीके से राइज हो रहा है, पहले ऐसा था और फिर धीरे धीरे पानी है, पिंक एरिया जो है पानी है, ड्रॉट हो रहा है कई जगह पर, हैवी रेनफॉल्स, ये सब जो है एडवर्स क्लाइमेट इफेक्ट्स हो रहे हैं, ठीक है। तो इनके वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान है। तो what steps are to be taken? तो इंडिया में अगर हम देखें तो इंडिया भी ये सारे जो स्टेप्स लिए गए हैं उनका पार्ट है। 1972 में यूएन कॉन्फ्रेंस जो हुआ था इन स्टॉकहोम, उसका पार्ट था इंडिया। इसके साथ साथ 1992 2012 के जो कॉन्फ्रेंसेस है उनमें भी इंडिया ने पार्ट लिया। 2015 में इंडिया ने अपने नेशनल कॉन्ट्रीब्यूशंस भी बताए कि मैं हम इंडिया की तरफ से क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहेगा, क्यों 2015 में हम पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट करके आते हैं और फिर उसका पार्ट हम बनते हैं और हमने अपना कॉन्ट्रीब्यूशन बताया। हमने कहा कि जो एमिशन इंटेंसिटी है ऑफ ऑफ जीडीपी उसे हम कम करेंगे, ठीक है। जीडीपी को जो भी नेशनल इनकम हो रहा है उसको 100 जो है बनाने के लिए उसमें हम कितना एमिशन कर रहे हैं, ठीक है, वो 50% तक जो है बहुत हाई एमिशंस हो रहा है तो उसे कम करेंगे और 33 टू 35% तक उसे लेकर आएंगे। This is just an example. तो ऐसे जो भी एमिशन हमारा है इंटेंसिटी उसे हम कम करेंगे, राइट, नेशनल इनकम को जनरेट करने के लिए टू 33 टू 35%। कब तक का ये सारे गोल्स हैं? दो हज़ार पचास, सॉरी, दो हज़ार तीस तक के ये गोल्स थे, 2030 तक, क्योंकि ये जो एस डी जी से वो ट्वेंटी थर्टी तक के हैं। और फोर्टी परसेंट नॉन फॉसिल, जो भी एनर्जी हम बना, जो है यूज़ कर रहे हैं, वो पहले हम क्या करते थे, कोल को बर्न करके उसकी हीट से थर्मल एनर्जी मेनली हम उसको यूज़ करते थे, पर अब धीरे धीरे उसे जो है नॉन फॉसिल यानी कि renewable energy, for example solar हो गया, विंड हो गया, उन पर हम डिपेंड करेंगे मेनली, ये हम ने कहा। न्यूक्लियर हो गया तो वो कितना होगा, हंड्रेड परसेंट जो एनर्जी हम जनरेट कर रहे हैं उसमें से फोर्टी परसेंट हम नॉन फॉसिल करेंगे। साथ के साथ carbon sink, for example trees अगर आप जो है लगाते हो तो वो कार्बन सिंक बनता है। ओशंस और वाटर बॉडीज जितने होते हैं वो कार्बन को, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्चुअली अब्जॉर्ब करता है। कार्बन डाइऑक्साइड ये अब्जॉर्ब करेंगे तो वो एक सिंक बन जाता है। तो ये कार्बन सिंक को हम एस्टैब्लिश करेंगे 2.5 to 3 billion tons of carbon dioxide जो है वो अब्जॉर्ब हो 2030 तक, किस तरीके से हम वर्क करेंगे, ये हमने जो है कहा। ठीक है, ये चीज़ें। अब 2019 में इंडिया एक एसडीजी इंडिया इंडेक्स लेकर आता है। 2019 में सिक्सटी एंड 2021 में 66 इंडिया ने अपने खुद का स्कोर किया कि हंड्रेड के हंड्रेड में से कितने मार्क्स इंडिया को मिल सकते हैं, जो एसडीजी गोल्स को अचीव करने से रिलेटेड स्टेप्स इंडिया में लिए जा रहे हैं। डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स को भी इसने जो है आ, कहा कि कौन सा स्टेट किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है। Clean water and sanitation, clean energy में इंप्रूवमेंट देखा गया, केरला नंबर वन पे था इन सभी स्टेप्स में। 2021 में इंडिया ने पंचामृत दिया, यानी कि 2021 ने, में इंडिया ने कहा कि हम कुछ स्टेप्स अडॉप्ट करेंगे जिससे हमारे जो एनडीसी है वो और एनहांस हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एमिशन इंटेंसिटी जो है इसे हम एनहांस करेंगे, और जो फॉसिल नॉन फॉसिल हमारे जो फ्यूल्स हम यूज़ करेंगे हमने कहा तो वो 50% कर देंगे, 2030 तक हम 50% कर देंगे। साथ के साथ 500 गीगावाट्स का हमारा जो है नॉन फॉसिल फ्यूल्स से रिलेटेड जो एनर्जी है उसको जनरेट करने का हमारा एम है। पहले 450 था ये, अब ये 500 कर दिया गया, और अभी तक जितना हुआ उतना, और इसके साथ एडिशनल हमने कहा कि हम यहाँ पर लेकर आएंगे वन बिलियन सी ओ टू को एस्टैब्लिश जो है एब्जॉर्ब करने से रिलेटेड सारे के सारा जो कार्बन सिंक है उसे हम लेकर आएंगे, ये हमने कहा था। इसके साथ साथ हमने ये भी कहा कि 2070 तक हम नेट ज़ीरो एमिशन लेकर आएंगे। ठीक है, नेट ज़ीरो एमिशन का क्या मतलब है, जितना हम लेट से हंड्रेड सी ओ टू मॉलिक्यूल हम रिलीज कर रहे हैं तो हंड्रेड अब्जॉर्ब करने से रिलेटेड जो ट्रीज है वो भी हम लगाएंगे, तो वो नेट ज़ीरो हो गया। नेट ज़ीरो यानी कि ज़ीरो तो नहीं है लेकिन जितना रिलीज कर रहे हैं उतना हम अब्जॉर्ब कर रहे हैं, तो नेट, नेट ज़ीरो हो गया। तो वो नेट ज़ीरो हम 2070 तक बनेंगे। ठीक है, काफ़ी समय है। 2022 में हमने ये कहा कि न्यूक्लियर एनर्जी को थ्री फोल्ड इंक्रीज करेंगे 2032 तक, जितना है उसमें थ्री टाइम्स हम इंक्रीज करेंगे। इथेनॉल ब्लेंड करेंगे, पेट्रोल से बहुत ज़्यादा जो है कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, तो इसमें पेट्रोल 80% होगा और 20% इथेनॉल नाम का जो फ्यूल है उसे हम यूज़ करेंगे। तो ये ब्लेंड करने से जो धुआं निकलता है वो थोड़ा ठीक ठाक, मतलब that is not that harmful, ठीक है, 2025 तक और नेट जीरो 2070 तक हम बनेंगे, ये चीज़ हमने रिपीट की, ठीक है। इसके साथ साथ प्लास्टिक हैकाथॉन 2021 एंड uh, बहुत ही important one one sun one sun one world one grid नाम का एक इनिशिएटिव हम लेकर आए। हमने ये कहा कि पूरा पूरे दुनिया में जो अलग अलग ग्रिड है, फॉर एग्जांपल अफ्रीका का जो इलेक्ट्रिसिटी का ग्रिड है वो अलग है। ग्रिड यानी कि जो केबल सॉरी जो वायरिंग है वो सारी ग्रिड में से आती है, north grid south grid India में भी है, तो हमारा ग्रिड अलग है, ठीक है, जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है। तो ये ग्रिड्स को हम कनेक्ट करेंगे ताकि let's say Africa में अभी सूरज निकला हुआ है बट इंडिया में नहीं है, तो वहाँ पर सोलर एनर्जी से जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो रही है वो ग्रिड में सप्लाई हो रही है और वो पूरे कंट्रीज जो भी इस ग्रिड से कनेक्टेड है उन सभी को सप्लाई हो रही है। तो वो हम एस्टैब्लिश करेंगे क्योंकि वन सन है, वन वर्ल्ड है एंड वन ग्रिड हम एस्टैब्लिश करेंगे। ये जो है इंडिया का इंटरनेशनल सोलर अलायंस नाम का एक ग्रुपिंग बनाया था हमने, सारे जो कंट्रीज जो कि हाई ट्रॉपिकल रीजन्स में है, यानी कि जो अर्थ का सेंट्रल रीजन है ये यहाँ पर हैं, इन सभी कंट्रीज में बहुत ज़्यादा सूरज की रोशनी आती है इंक्लूडिंग इंडिया, तो इस वजह से हम सोलर एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं उन सभी की ग्रुपिंग। इसके अलावा लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट लाइफ नाम का जो है, इंडिविजुअल्स को क्या करना चाहिए, हम क्या करते हैं सिंगल यूज़ प्लास्टिक को यूज़ करके फिर उसे फेंक देते हैं रोड पे यहाँ वहाँ, तो लाइफस्टाइल हमें चेंज करनी है ताकि एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफस्टाइल हो। अब स्टेक होल्डर्स का रोल, इसमें से बैंक का क्या रोल है, तो बैंक्स को एक्चुअली ग्रीन फाइनेंस को एनहांस करना चाहिए, ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कही गई है। फाइनेंस तो बैंक्स देते हैं लेकिन ग्रीन फाइनेंस, पहला काम ये है कि जो भी पैसे दिए जा रहे हैं वो ग्रीन प्रोजेक्ट्स में ज़्यादा दिए जाएं, ठीक है, ऐसे प्रोजेक्ट जो इको फ्रेंडली हो उनके लिए। इसके साथ साथ हमारे जो प्रोसेसेस है बैंक्स के उन्हें भी ग्रीन किया जाए। कैसे कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल लोन दिया जा रहा है तो उसके लिए बहुत सारा पेपर वर्क ये सब किया जा रहा है, तो पेपर वर्क नहीं करके सारा ऑनलाइन करो तो वो किया जा सकता है, ठीक है। तो these are the things जो बैंक से रिलेटेड। अब हम इनको डिटेल में देख लेते हैं। सस्टेनेबल फाइनेंसिंग जो कि वही चीज़ है, सस्टेनेबल फाइनेंसिंग ग्रुप बनाई गई है आरबीआई की डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशन के द्वारा, और इससे रिलेटेड एक डिस्कशन पेपर 2022 में लाया गया था climate risk and sustainable financing से related. Financial services task force भी बनाई गई है, सस्टेनेबल मार्केट्स इनिशिएटिव लेकर आया गया ताकि मार्केट्स भी सस्टेनेबल बने, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो। इसके अलावा जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सीएसआर जिसे कहा जाता है, वो भी इससे रिलेटेड नॉर्म्स भी जो हैं कंपनीज एक्ट का पार्ट बनाया गया। यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में जो कंपनीज है अलग-अलग कंपनीज हैं उनको अपने प्रॉफिट का कुछ पार्ट इन्वेस्ट करना पड़ता है in corporate social responsibility, in social responsibility जो कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड प्रोजेक्ट होंगे, स्कूल से रिलेटेड सोशल जो प्रोजेक्ट्स है वो सब होंगे। ये सेक्शन 135 ऑफ कंपनीज एक्ट, इसमें इससे रिलेटेड प्रोविजन है, नोट कर लीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा क्योंकि पूछा गया है इन द प्रीवियस, अ, जो पेपर है उसमें। शेड्यूल 7 जो कंपनीज एक्ट का है उसमें भी इससे रिलेटेड प्रोविजंस दिए हुए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, आगे पूछा जा सकता है। हंगर, पॉवर्टी, माल न्यूट्रिशन भी ऐसे एरिया से जिसमें सी एस आर फंड्स को इन्वेस्ट किया जा सकता है। और पहले सी एस आर अगर आप नहीं कर रहे हैं, कोई कंपनी नहीं कर रहा है, तो वो क्रिमिनल, अ, जो है रॉन्ग माना जाता था, राइट। तो अब ये क्रिमिनल रॉन्ग नहीं है। क्रिमिनल दो तरह के केसेस होते हैं, क्रिमिनल या फिर सिविल। तो ये अब ये सिविल रॉन्ग माना जाता है। सिविल रॉन्ग में थोड़ा कम आपको जो है चार्जेस लगेंगे, क्रिमिनल रॉन्ग नाम से डर लग रहा है ना। प्रोसेस और चैलेंजेस इसमें क्या, सॉरी प्रोग्रेस क्या हुआ है, चैलेंजेस क्या है। जनरल अवेयरनेस की लैक है, डेटा जो है वो अवेलेबल नहीं है कि कितना सी एस आर या फिर कितना हम सस्टेनेबल फाइनेंसिंग कर रहे हैं वो सब। इसके अलावा ग्रीन लेंडिंग की कमी है, जहाँ पर जो प्रोजेक्ट्स हैं वो इको फ्रेंडली है या नहीं, और फिर इको फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स को पैसे देने का काम कम किया जा रहा है। 2008 में नेशनल जो एक्शन प्लान लाया गया था क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, एन ए पी सी सी जिसे हम कहते हैं, तो वो लाया गया। इसमें क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड बहुत सारे इनिशिएटिव्स को इसका पार्ट बनाया गया। फॉर एग्जांपल एसीज को कैसे सस्टेनेबल बनाया जाए, बहुत कुछ है। 2011 में क्लाइमेट चेंज फाइनेंस, अ, यूनिट जो है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में इसे बनाया गया। 2012 में सस्टेनेबल डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स जो सेबी लेकर आई थी, टॉप 100 लिस्टेड का एंटिटीज जो हैं उन्हें सस्टेनेबल तरीके से काम करना होगा और वो कर रही है या नहीं, इससे रिलेटेड डिस्क्लोजर देना होगा। और ये, अ, जो है सेबी ने, सेबी, अ, हम जानते हैं कि securities and exchanges board of India, जो कि हमारी जो पूरी मार्केट है, money market, capital market, securities market as well as exchanges का, ए, जो, अ, रेगुलेटर है। इसके अलावा green boards, अ, सॉरी, ग्रीन बॉन्ड जो है वो 2015 में लाया, लाए गए। ग्रीन बॉन्ड्स नाम से पता चल रहा है, बॉन्ड्स यानी कि फंड्स को इन्वेस्ट करना, किसमें 5 टू 10 इयर्स मैच्योरिटी के, अ, जो ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं मेनली उसके लिए फंड्स लेकर आना, दैट इज ग्रीन बॉन्ड। 2015 में फेम इनिशिएटिव भी हम लेकर आते हैं, faster adoption and manufacturing of hybrid electricity. FAME जो कि किससे रिलेटेड है, ये हाइब्रिड एज वेल एज ये, अ, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनको प्रमोट करने के लिए इनिशिएटिव है, राइट। सी एस आर में और भी चीज़ें हम देख सकते हैं कि पूरा जो कंपनी है 2% free to spend more than mandated 2% net profits in any year, किसी भी ईयर के 2% प्रॉफिट को उसे जो है खर्च करना होगा, right, uh, in which C S R projects में उसे खर्च करना होगा।
ये नहीं करने पर क्या होगा, कुछ पेनल्टी लगती है अलग-अलग तरीके के, but this is a civil wrong, ठीक है। किस तरीके का इश्यू है ये, क्रिमिनल नहीं सिविल, तो ये चीज़ भी पूछी गई है, that should be really clear. अब हम आगे बढ़ रहे हैं, which among the following is और are correct with respect to Panchamrit. यहाँ फुलफिलिंग 45% एनर्जी रिक्वायरमेंट रिन्यूएबल सोर्सेज से 45 था या 50 था, ठीक है, 40 तो पहले ही था, तो इसे 50 किया, किया है इन पंचामृत, तो ये गलत है। जैसे ही 1 गलत आ रहा है तो B will be the right answer. India will reduce total projected carbon emissions 1 billion tons जो, अ, सी ओ टू इक्विवेलेंट है उसे प्रोड्यूस हम, अ, उसे हम लेकर आएँगे। तो yes this is correct. India will reduce carbon intensity of its economy by less than 45%। तो ये कार्बन इंटेंसिटी से रिलेटेड भी बात की गई है और लेस देन 45% उसे हम करेंगे, यानी कि कार्बन का मतलब है सी ओ टू जो रिलीज किया जा रहा है उसे हम कम करेंगे। तो yes this is also there, 2 and 3 is correct, B is the right answer, right. तो दीज आर द थिंग्स। अब हम फाइनली जो इश्यूज फेस किए जा रहे हैं by the Indian economy, last जो हमारा इलेवन, इलेवन चैप्टर है उसे देख रहे हैं। तो आईएमएफ के, अ, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में इंडिया की ग्रोथ तो काफ़ी हाई दी गई है, 8.9%, वर्ल्ड बैंक ने 6.8% 2023-24 में कहा है। इसके बावजूद इंडिया में बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जो कि इंडिया के economic growth as well as development को कम्प्लीटली रियलाइज करने में कमी, अ, जो है उसे दिखा रहे हैं। सबसे पहली बात है ग्रोथ से रिलेटेड हम कह सकते हैं जॉबलेस ग्रोथ है इंडिया में, जॉब्स लोगों को मिलने रही हैं पर इंडिया ग्रो हो रहा है, तो वह, वो कैसे है, that is jobless growth. इसके अलावा पॉवर्टी है, इनइक्वालिटी है, बहुत रिच, बहुत रिच पीपल है और बहुत पुअर पीपल भी इंडिया में, दैट इज इनइक्वालिटी। पॉपुलेशन, अ, के इश्यूज है जिससे, अ, जो रिसोर्सेज पर जो प्रेशर है वो बन रहा है। साथ के साथ माइग्रेशन, एक जगह से दूसरे जगह जब लोग माइग्रेट होते हैं, सिटीज़ में पूरा घुट घुट के रह रहे हैं, स्लम एरियाज में रह रहे हैं, तो वो माइग्रेशन के इल इफेक्ट्स हैं, ठीक है, ये चीज़ें हैं। तो इन इश्यूज, अ, के बारे में हम डिस्कस करेंगे, इनको कैसे हैंडल करना है, वही इस चैप्टर का मेन इंपॉर्टेंट जो है पूरा सार है। तो इश्यूज क्या क्या है, jobless growth, poverty alleviation, inequalities, migration, pressure on resources और रेमेडीज क्या है, क्या हम कर सकते हैं टू टैकल दीज इश्यूज। सबसे पहली बात, जॉबलेस ग्रोथ का मीनिंग क्या है, ग्रोथ तो हो रही है लेकिन एम्प्लॉयमेंट में ग्रोथ नहीं हो रही है, इनफैक्ट अनएम्प्लॉयमेंट में ग्रोथ हो रही है, ठीक है। तो ये चीज़ें 2011 के, अ, जो सेंसस है उसमें लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट 2.23% था, एम्प्लॉयमेंट रेट 1.4% खाली, ठीक है। तो ये ग्रोथ रेट जो एम्प्लॉयमेंट की है वो सिर्फ 1.4%, पिछले साल जितने हुए उसमें से 1.4% और लोगों को एक साल में जो है, अ, देखा गया कि ग्रोथ रेट है। क्या इसके रीजंस हैं, जॉबलेस ग्रोथ किस वजह से है, स्ट्रक्चरल फैक्टर्स है यहाँ पर, यानी कि हमारे इकोनॉमी में ही थोड़े इश्यूज हैं, हमारे सिस्टम में थोड़े से इश्यूज हैं, इकोनॉमिक फैक्टर्स जो कि हम खर्च करते हैं, पैसे खर्च कर रहे हैं, तो लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट कैपिटल यानी कि नए फैक्ट्रीज बनाना, नए सर्विस रिलेटेड एस्टेब्लिशमेंट को लाना, तो जब वो होगा तब लोग उसमें काम करने आएंगे ना, तो वो कम हो रहा है इंडिया में। लेबर लॉज जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है इंडिया में, तो बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड या फिर जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है उसका पार्ट नहीं बन पाते हैं, अच्छे जॉब्स में नहीं जा पाते हैं। एक्सेस की कमी है, फॉर एग्जांपल एजुकेशन किसी का नहीं है, स्किल सेट नहीं है, तो उन्हें जॉब्स नहीं मिल रहे हैं। नॉन स्ट्रक्चरल इश्यूज यानी कि ये तो बहुत इंपॉर्टेंट बड़े इश्यूज हो गए जो हमारे पूरे इकोनॉमी से रिलेटेड है। अब इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छे से जल्दी जल्दी डेवलप नहीं किया जा रहा है, वो भी एक इश्यू है। लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ को जो है बढ़ावा बहुत ज़्यादा नहीं दिया जा रहा है, ये चीज़ है। एंड फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेजेस जो हैं वो कम है, यानी कि पूरा जो हमारा चेन है, फॉर एग्जांपल ब्रेड बनाना है तो उसके लिए क्या चाहिए, क्रॉप्स हैं, इन आ, उनको ग्रो करना है, अब इन्हें प्रोसेस करना है फैक्ट्री में, फिर ये बेकरी में जाएगा, तो ये जो लिंकेजेस हैं वो भी सही से नहीं है, यानी कि ट्रांसपोर्ट करना है, लेके जाना है, ये सब सही नहीं है। तो इस वजह से कई सारे जो आगे के लिम्स है वो फंक्शन नहीं कर पाते हैं, ये चीज़ें हैं, राइट। तो these are the issues. अब हम पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी की बात करते हैं, पहले हम इश्यूज देख लेंगे, फिर फाइनली हम इन सभी का क्या किया जा सकता है वो हम देखेंगे। तो पॉवर्टी की अगर हम बात करें तो प्लानिंग कमीशन 2011-12 में रिपोर्ट लेकर आया था, 25.7, 13.7% जो है अर्बन एंड रूरल एरियाज के poverty, food, financial assistance, basic necessities provide करके इन्हें जो है किया जा सकता है हैंडल, ये चीज़ कही गई। वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 की अगर हम देखें तो टॉप 1% के पास लगभग 33% ऑफ the total wealth है ये कहा गया। और फिर टॉप 1% की एवरेज इनकम देखिए, ये यूरोज में है, this is not even in Indian currency, euros one lakh sixty one thousand average income per head है ये। और जो पूरी पॉपुलेशन उसकी एवरेज क्या है, 7400। और बॉटम 50% जो पीपल हैं, 50% पीपल बॉटम में जो है उनकी एवरेज इनकम 2000 है, और कहाँ एक लाख साठ हज़ार, ठीक है। ऑक्सफैम इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 इसी तरीके से है, टॉप 1% जो है 77% ऑफ टोटल इंडिया का वेल्थ टॉप 10% के पास है, ठीक है। 10% जो है वेल्दी पीपल, 77% तक का वेल्थ उनके पास है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है इंडिया में। कोविड और सोशल एक्सक्लूजन अपॉर्चुनिटीज़ जो कम है, ये एक इश्यू है। तो हमें इंक्लूसिव जो हेल्थ ग्रोथ है उसे लेकर आना, health, education, research and development, ये सारी चीज़ें करनी है। इंक्लूसिव का मतलब रिच को भी फ़ायदा हो रहा है, पुअर को भी हो रहा है, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। और इसके लिए जो रिच पीपल हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स देना चाहिए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स हमें करना चाहिए। कंपनीज जो शेयर कर रहे हैं, यानी कि कंपनीज को फ़ायदा होता है, और फ़ायदा लेट से 1 करोड़ का हुआ, उसमें से कंपनी ने खाली ऊपर का थोड़ा सा क्रीम जो है वो 10 लाख खाली एम्प्लॉयज़ को दे दिया, तो that is not exactly correct, और ज़्यादा पार्ट जाना चाहिए। तो इस तरीके से जो कंपनीज एक्चुअली लेट से पचास लाख तक का जो है एम्प्लॉयज़ को दिया, ऐसा कर रहे हैं, तो वो कंपनीज को एक्चुअली टैक्स ब्रेक मिलना चाहिए, टैक्स कम उनसे लेना चाहिए क्योंकि अच्छा काम कर रहे हैं वो। ओके, अब माइग्रेशन की अगर हम बात करें तो कई सारे फैक्टर्स हैं। Out migration, in migration. Out migration कहाँ से होता है? पुश फैक्टर्स है ये, जैसे विलेज हैं, विलेज से सिटीज़ में लोग ज़्यादातर जाते हैं, तो विलेज से क्या हुआ? आउट माइग्रेशन। सिटी में क्या हुआ? इन माइग्रेशन। तो यहाँ पर क्या होंगे? पुश फैक्टर्स होते हैं। यहाँ पर क्या होंगे? पुल फैक्टर्स होते हैं। यहाँ से पुश हो रहे हैं, क्यों पुश हो रहे हैं? लेट्स से जेठालाल हैं, उनकी फैक्ट्री उन्हें एस्टैब्लिश करना है, तो वो बात करने गए हैं टॉम क्रूज जी से, और वहाँ पर जो है ये लेट्स से कह रहे हैं कि बहुत अच्छा वहाँ पर है जगह एंड ऑल, और वहाँ पर एक और फैक्ट्री खड़ी करने से रिलेटेड बात की और वो माइग्रेट कर जा रहे हैं वहाँ पर। तो दिस इज़ वन थिंग। तो इंडिया में उतना अपॉर्चुनिटी शायद नहीं है, बट यूएस में है, तो वहाँ पर जाके उन्हें पता चला एंड वो माइग्रेट कर जाते हैं। तो out migration, environmental conditions, development, demographic situation जो है उससे रिलेटेड है। इन माइग्रेशन बेटर अपॉर्चुनिटी जैसे इनको मिल रही है वो है बेटर एजुकेशन, एनवायरमेंटल कंडीशंस भी बेटर है। फॉर एग्जांपल स्विट्ज़रलैंड जाओ तो काफ़ी बेटर होगा कई एरियाज इंडिया से कंपेयर करने पर, राइट। तो वो चीज़ें हैं, ये पुल करती हैं और पुश करती हैं जो कम अपॉर्चुनिटीज़ विलेजेस में है वो, राइट। और इससे इसका इफेक्ट क्या है? रिसोर्सेज को ओवर एक्सप्लॉयटेशन, सिटीज़ में इतनी भीड़, इतनी भीड़, इतनी भीड़, और बहुत सारे लोग स्लम एरियाज में रह रहे हैं, सॉइल वाटर जो है उसका क्वालिटी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता। These are the things. अब किया क्या जा सकता है? पुश फैक्टर्स को टैकल करना, यानी कि विलेजेस में बहुत ज़्यादा अच्छा एग्रीकल्चर जो है, जो कि इंडिया का मेन विलेजेस का मेन एम है उनके एग्जिस्टेंस का, तो उसे और भी ज़्यादा अच्छे से करना चाहिए। मैकेनाइजेशन पर ध्यान देना चाहिए और जो ये फार्मर्स है वो एंटरप्रेन्योर्स बने, इससे रिलेटेड हमें स्टेप्स लेने चाहिए। रूरल टू अर्बन माइग्रेशन इससे कम होगा। एंटरप्रेन्योर बनने के लिए इन एरियाज़ में बहुत ज़्यादा रेजिलियंस लाने की ज़रूरत है, यानी कि इनको बिजनेस करना भी आना चाहिए, कमर्शियल कैसे अपने पूरे सिचुएशन को, अपने जो भी क्रॉप्स उगा रहे हैं उस कमर्शियल कैसे करें, उससे रिलेटेड एंटरप्रेन्योरशिप इन्हें सिखानी चाहिए, राइट। तो these are the things. अब पुल फैक्टर्स को भी हम जो है टैकल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एजुकेशन जो है वो अगर हम विलेजेस में अच्छा कर पाएँ, इवन दो स्मॉल लेवल पर, बट अच्छा एजुकेशन दिलवा पाए, that is great. Health facilities भी विलेजेस में प्राइमरी हेल्थ केयर फैसिलिटी जो है उसे और अच्छा करना है।
और डेटा कलेक्शन भी करनी है कि विलेजेस में क्या हो रहा है, सिटीज़ में क्या हो रहा है, क्या डिफरेंस है, उस चीज़ें से रिलेटेड डेटा और इन्फॉर्मेशन भी हो, हो गया आपके पास, तभी ना आप उन्हें टैकल कर पाओगे। सो ये चीज़ों पर भी ध्यान देना है, राइट। तो let us try to answer this question, which among the following is not correct with respect to the term jobless growth. Economic phenomenon है in which economy grows while maintaining its employment level. Economic phenomenon है जहां पर economy grows while lowering its employment level. तो एम्प्लॉयमेंट लेवल जहां पर इकोनॉमी तो ग्रो कर रहा है लेकिन एम्प्लॉयमेंट का लेवल क्या हो रहा है, वो एक्चुअली कम हो रहा है, तो that is called jobless growth. Uh, it can be caused because of stringent labor laws. कम हो रहा है या फिर वो, uh, एक ही जगह पर है, ग्रो नहीं हो रहा है, तो ये दोनों चीज़ें जॉबलेस ग्रोथ कहलाती हैं। तो ये दोनों ही करेक्ट है, नॉट करेक्ट पूछा हुआ है। लेबर लॉस जहाँ पर बहुत स्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये चीज़ होती है, दैट इज ऑल्सो करेक्ट। तो obviously the, uh, not correct statement D ही होगा। Labour intensive industrial sector drives majority of economic growth in India. Economic growth mainly कहाँ से आता है इंडिया में? सर्विसेज सेक्टर से। यहाँ क्या दिया हुआ है? लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रियल सेक्टर, तो वो गलत है, ठीक है। तो D is the incorrect statement. अब यहाँ पर आपको सारे जो टॉपिक्स हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। नाउ आपके स्क्रीन के सामने कुछ क्वेश्चंस आएंगे, तो उनको आप जो है वीडियो पॉज करके जब जरूर इनका जवाब दीजिएगा। तो this is the first question, इसका आंसर आप दे सकते हो आप कमेंट सेक्शन में। फोर क्वेश्चंस जो प्रीवियसली पूछे गए, ये सारे क्वेश्चंस क्या है प्रीवियसली पूछे गए हैं, मई 2023 में पूछे गए हैं, तो वो क्वेश्चन से इन टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। यहाँ पहला क्वेश्चन है, पॉज करिए video, try to answer and comment जरूर करिए in the comment section, right. Second question आपके सामने है, please try to answer this also. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन जो पूछा गया था इन द एग्जाम। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं, please try to answer this. Fourth question आपके सामने है, please try to answer this question also, right. I hope आपको मजा आया होगा। आप इस नंबर पर कॉल करके अपनी कोई भी क्वेरी को रिजॉल्व करवा सकते हो। You can also drop a mail at hello@edutap.co.in, जिससे आपकी क्वेरीज रिजॉल्व होंगी, आप इन सेशन से रिलेटेड फीडबैक भी वहां पर दे सकते हो। ओके, फीडबैक कमेंट सेक्शन में भी आप दे सकते हो। Please try to utilize this session, JAIIB exam आने ही वाला है। All the best, thank you.